नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? Time speed and distance हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। चलो शुरू करें। आप हमसे व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम दोनों जगह जुड़ सकते हैं, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, आपको खाली हेलो लिखना है और हेलो लिख करके ये लिख लेना है कि मुझे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में जोड़ लीजिए। हम आपको लिंक शेयर कर देंगे, आप आराम से जुड़ सकते हैं दोनों ग्रुप में, <clears throat> ठीक है। बाकी ये हमारे कुछ Paid Courses हैं, अगर आप अपनी तैयारी शून्य से लगा के बहुत अच्छे स्तर तक की करना चाह रहे हो तो ये हमारे नए कोर्सेज हैं, ठीक है। अभी ख़त्म हुए हैं, कुछ चल रहे हैं, जैसे योद्धा बैच चल रहा है, ये अभी जस्ट ही दस पंद्रह दिन पहले कंप्लीट हुआ है। कॉम्बो बैच है ये, कंप्लीट वीओडी बैच है दो साल के लिए, मैथ रीजनिंग का, फाउंडेशन बैच है SSC का, ये सब दो दो साल के कोर्सेज हैं, है ना। <clears throat> चलिए बेसिक समझते हैं अब अपन इसका, ठीक है। <clears throat> बहुत ज़्यादा कुछ बेसिक मैं नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि बेसिक बेसिक समझाने में ही कम से कम आधा एक घंटा हो जाता है कभी कभार। <clears throat> मैं सवाल ज़्यादा करवाऊंगा, बेसिक्स पे थोड़ा कम काम करूंगा, ठीक है। <clears throat> देखिए, आप जानते हो चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, <clears throat> है ना। बेसिक सा सिद्धांत है, आप जानते हो, चाल बराबर दूरी बटा समय, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। ये पहला कॉन्सेप्ट है, आप ये बात ध्यान रखते हो। अगर यहाँ से दूरी निकालना है तो चाल का समय में गुणा कर दो, और अगर समय निकालना है तो दूरी बटे चाल कर दो। ये तीन फॉर्मूले यहीं से बन जाएंगे। दूसरा, अगर आपकी कोई भी चाल जो कि किलोमीटर पर आवर में है, अगर आपको उसको मीटर पर सेकंड में बदलना है तो आप उसमें क्या करोगे, पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। लेकिन अगर जस्ट इसका उल्टा करना है कि अगर कोई चाल आपकी मीटर पर सेकंड में है और अगर आप चाहते हो कि वो चाल आपकी किलोमीटर पर आवर में बदल जाए तो उसमें हमें अठारह बटे पाँच का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, <clears throat> ठीक है। चलिए एक छोटी सी बात और याद रखना, मत याद रखना। <laughs> ये ये करो, सिलेक्शन पोस्ट का सवाल है, करके बताओ। एक आदमी 25 मिनट में 3 किलोमीटर और 200 मीटर जाता है। <clears throat> तो ये पहला टाइप है ना, टाइप वाइज पढ़ेंगे अपन, ठीक है। जैसे पहला बेसिक टाइप है हमारा, उसके बाद हम एवरेज स्पीड पढ़ेंगे इसके अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद मैं आपको रेशो पे आधारित जितने भी सवाल आए हैं वो करवाऊंगा, फिर डिस्टेंस पे आधारित जितने भी सवाल बने हैं, फिर चोर पुलिस का शानदार कॉन्सेप्ट आया है अभी SSC में, फिर मीटिंग कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, स्टॉपेज कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, और ये Topic के अपने कंप्लीट हो जाएंगे फिर, <clears throat> है ना। तो ये वो सारे क्वेश्चंस होंगे जो 2024 की SSC के एग्जाम में आए हैं। तो थोड़ा बहुत बेसिक समझना आपको आना चाहिए, ठीक है। थोड़ा बुद्धि लगाना, जो मैं समझाऊंगा बहुत सिंपल चीज़ें और कम से कम चीज़ें लिख करके समझाऊंगा, ठीक है। <clears throat> देखो, एक आदमी 25 मिनट में 3 किलोमीटर जा रहा है और 200 मीटर जा रहा है। 3 किलोमीटर, 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर, 3 किलोमीटर मतलब 3000 मीटर, 3000 मीटर वो 200 मीटर ये 3200 यानी कि 3200 मीटर गया है वो।
तो 3200 मीटर जाने में उसने कितना वक्त ले लिया, 25 मिनट। अब ये जो 25 है ये मिनट में है, <clears throat> ये आपका मीटर में है, ये आपका मिनट में है। मिनट को 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेकंड में आ जाएगा। इतने मीटर जाने में इतने सेकंड ले रहा है और हमें चाहिए चाल किलोमीटर पर आवर में। तो ये डेटा हमें ऊपर दे रखा है मीटर में, नीचे दे रखा है ये सब समय सेकंड में। तो मीटर पर सेकंड में दे रखा है और मुझे चाहिए किलोमीटर पर आवर में, तो अट्ठारह बटे पाँच का इंटू करूँगा। तो मैं यहाँ पे किसका मल्टीप्लाई करूँगा, अट्ठारह बटे पाँच का, <clears throat> यानी कि एटीन बाई फाइव का मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। <clears throat> चलो पच्चीस चौके सौ है ना, छः एकम छः, छः तिया अठारह। एक काम करो, ये देखो दस पंजे पचास है, पचास को सौ बनाने के लिए नीचे क्या करोगे, दो का इंटू, दो का इंटू करते नीचे सौ बन जाएगा, दो का इंटू ऊपर कर दो। तो देखो चार तिया बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस की आठ, चार बचा, चौबीस तिया बहत्तर, चार छिहत्तर, और सौ का भाग देने पे क्या आएगा, सेवन पॉइंट सिक्स एट। तो seven point six eight kilometre per hour ये आपके सवाल का आंसर हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> समझ में आ गया होगा। एक कार छत्तीस की स्पीड से चलती है, पिचासी मिनट में एक दूरी तय करती है। अगर वही दूरी हमें इक्यावन मिनट में तक कम करना के लिए चाल कितना चलाना पड़ेगी, मतलब किस चाल से चलना पड़ेगा अगर इक्यावन मिनट में ही जाना है वो दूरी। तो तो देखो अगर 36 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से वो पिचासी मिनट चला, <clears throat> पिचासी मिनट में है, घंटे में बदलने के लिए साठ का भाग दे दो, इतनी चाल से इतने घंटे चला तो कुछ दूरी गया। अब यही दूरी अब हमें जाना है, पता नहीं कितनी चाल से, तो मान लो एक्स चाल से जाना है, वो भी इक्यावन मिनट में, इक्यावन मिनट में है, घंटे में बदलने के लिए साठ का भाग दे दो। दूरी वही जाना थी तो बराबर कर दिया, सॉल्व कर लिया इसको। देखो साठ से साठ कटेगा, सत्रह पंजे पिचासी, सत्रह तिया इक्यावन, और तीन से कटेगा ये <clears throat> बारह बार, तो बारह पंजे साठ, यानी कि स्पीड आ गई आपकी sixty kilometre per hour. Option number C मेरा आंसर आएगा। हम्म ठीक है। ये बताओ, डी जो है वो साठ की गति से नाव गाड़ी चला रहा है, सॉरी नाव नहीं है, <clears throat> नाव द्वारा भी पढ़ाऊंगा। डी साठ की स्पीड से गाड़ी चला रहा है, गंतव्य तक पहुंचने में पैंतालीस मिनट लग रहे हैं। तो देखो अगर वो साठ की गति से नाव चला रहा है तो पैंतालीस मिनट में कोई दूरी ट्रेवल कर रहा है। अब यही दूरी उसे तीस मिनट में ट्रेवल करना है, तो बताओ उसकी चाल कितनी होनी चाहिए। तो मान लो चाल एक्स होनी चाहिए। अब आप यहाँ साठ का भाग यहाँ भी दोगे समय में, यहाँ भी दोगे, तो वो साठ से साठ तो कट जाएगा, जैसे अभी पिछले सवाल में कट गया था, तो उसको लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ देखो डायरेक्ट तीस से साठ कटेगा दो बार, पैंतालीस दूना नब्बे, नब्बे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। <clears throat> ठीक है। आर पहले दिन चाल वी से टी समय में एक्स दूरी तय करता है, अगले दिन वह इतने समय में इतनी दूरी तय करता है, बताओ उसकी चाल कितनी है। तो देखो चाल चाहिए मेरे को, चाल मतलब स्पीड, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। अगले दिन इतने समय में इतनी दूर जा रहा है, यानी कि ढाई एक्स दूर जा रहा है।
कितने समय में, पॉइंट सेवन फाइव समय में, जीरो पॉइंट सेवन फाइव टी में। <clears throat> ठीक है, तो सॉल्व कर सकते हैं क्या? बिल्कुल। मैंने कहा देखो यहाँ पे एक जीरो लगा दो तो दो संख्या के बाद पॉइंट है, यहाँ भी पॉइंट है, पॉइंट से पॉइंट हटेगा। अब पच्चीस से काट दो, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर, दस एक्स बटे थ्री टी, है ना। <clears throat> अच्छा वी की टर्म में चाहिए तो देखो पहले दिन क्या था, आप ध्यान से समझना, ये तो दूसरी स्टेप है। पहली स्टेप क्या लिखी हुई है कि पहले दिन, पहले दिन क्या है, चाल वी है उसकी और समय टी है, है ना। तो वी चाल, चाल बराबर दूरी, दूरी कितनी थी पहले एक्स थी, समय कितना लग रहा था टी, तो वी बराबर एक्स बाई टी के बराबर है। तो देखो <clears throat> ये कितना आ गया, दस एक्स बटे थ्री टी आ गया। अब मुझे बताओ ये एक्स बटे टी की जगह क्या मैं वी लिख सकता हूँ क्या? तो बिल्कुल, तो आप देखोगे दस बटा तीन और ये वी आ गया, तो दस बाई तीन वी आ गया। आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी के बराबर, बी आंसर आएगा। ये बताओ <clears throat> राशि है, मैं समझा शशि है, राशि ने 50 किलोमीटर की औसत चाल से 400 किलोमीटर की दूरी तय की। 400 किलोमीटर की दूरी 50 की स्पीड से ट्रेवल करी है उसने। तो देखो 400 किलोमीटर गया है वो 50 की स्पीड से, 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, वो भी 8 घंटे में। तो ये 8 आवर्स आ गए यहाँ पे, है ना। 400 किलोमीटर जाने में 50 की स्पीड से 8 घंटे लगे उसको, है ना। फिर ये बोल रहा है पहले अंतराल में पहली आधी दूरी। तो देखो पहले अंतराल में क्या है, पहली आधी दूरी, मतलब इसकी आधी दूरी, पहले अंतराल में पहली आधी दूरी, तो इसकी जो आधी दूरी है वो 2 घंटे में तय कर रहा है। तो देखो 2 घंटे में ट्रेवल करी, तो अगर 2 घंटे में 200 गया तो 1 घंटे में 100 गया, यानी कि 100 की स्पीड से चला होगा 200 किलोमीटर। ये फर्स्ट अंतराल है, पहला हाफ है, है ना। फिर ये बोल रहा है कि दूसरे अंतराल की दूरी को, <clears throat> ध्यान से समझना, दूसरे अंतराल की दूरी को, अब कितनी दूरी गया है नहीं दे रखा है, दूसरे अंतराल की दूरी को पहले अंतराल की आधी चाल से, तो पहले अंतराल में चाल कितनी थी, 100 थी, तो अभी आधी चाल से चलेगा, यानी कि 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चला है, है ना। पहले अंतराल में जिस चाल से चला था उसकी आधी चाल से चला है, दूसरे अंतराल की दूरी को पहले अंतराल की आधी चाल से चला 1 घंटे में। तो अगर 50 किलोमीटर गया है वो 1 घंटे में, तो इसका मतलब दूरी भी 85 किलोमीटर गया होगा, तो डिस्टेंस भी 50 किलोमीटर ही आ जाएगी हमारी। ये सेकेंड हाफ है उसका, दूसरा अंतराल था। ये बोल रहा है शेष दूरी की चाल क्या होगी, तो शेष दूरी बची कितनी, आप बोलोगे शेष दूरी है कितनी, तो आप बताओ। देखो 400 में से टोटल 25 चल चुका है वो, भाई 200 और 50 250 चल चुका है, तो 400 में से 250 चल चुका है, तो अभी भी 150 किलोमीटर चलना बाकी है उसको, है ना। और वो भी कितने, भाई टोटल टाइम लगा है 8 घंटे का, ये कुल है, <clears throat> है ना, कुल समय।
तो कुल समय आठ घंटे होने चाहिए, तो दो और एक तीन घंटे हो गए, तो यहाँ पे कितने बचे हुए, पाँच घंटे यहाँ लगे होंगे। यानी कि अगर पाँच घंटे में 150 किलोमीटर गया तो एक घंटे में कितना गया, तीस। तो उसकी स्पीड इसमें कितनी रही होगी, शेष चाल, ये शेष में उसकी स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर रही होगी। ये आपके सवाल का आंसर है 30 kilometre per hour, option number D. बोलो समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो बाहर में जाओ। <coughs> देखो एवरेज स्पीड, औसत चाल क्या होती है आप भी जानते हो। औसत चाल होती है, ध्यान से समझना, जैसे मान लो एक शहर ए है, <clears throat> है ना, एक शहर बी है, इन दोनों के बीच की दूरी डी किलोमीटर है, है ना। आपने एक छोटी सी चीज़ याद रखनी है जो मैंने बताई नहीं है, पर अब याद रख लो <clears throat> कि, कि समान दिशा में अगर दो लोग चल रहे हैं, समान दिशा में, समान दिशा में चलने को बोलते हैं रिलेटिव स्पीड, है ना, या विपरीत दिशा में चलने को भी रिलेटिव स्पीड बोलते हैं। या तो आप किसी व्यक्ति के साथ साथ चलोगे, यानी कि समान दिशा में चलोगे, जिधर कोई व्यक्ति जा रहा है उधर आप जाओगे, या तो आप उसके विपरीत चलोगे। दो ही दिशा हो सकती है, एक आप किसी भी चीज़ के साथ साथ चलोगे या किसी चीज़ के विपरीत चलोगे, है ना। तो एक विपरीत दिशा में, तो दो दिशा हो सकती है, एक समान दिशा एक विपरीत दिशा, एक सेम डायरेक्शन एक ऑपोजिट डायरेक्शन। समान दिशा में क्या होगा, विपरीत दिशा में क्या होगा। तो देखो समान दिशा में चालें घटती हैं, चाल घटेगी, है ना, और विपरीत दिशा में चाल क्या होगी, जुड़ेगी। ठीक है, ये छोटा सा कॉन्सेप्ट से याद रखिएगा। <clears throat> तो देखो यहाँ पे एवरेज स्पीड क्या है भाई, मान लेता हूँ अगर मैं x की स्पीड से यहाँ से गया और यहाँ y की स्पीड से वापस आता हूँ मैं, <clears throat> तो x की चाल से गया, y की चाल से आया, टोटल टाइम लगा t घंटे का। तो यहाँ से मैं कुछ और कॉन्सेप्ट्स भी हैं वो निकाल सकता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर मैं मान लेता हूँ कि एक बंदा x की चाल से गया, एक बंदा y की चाल से गया, है ना, ये एक ही बंदा है जो गया था x की स्पीड से मान लो, ठीक है, आया है y की स्पीड से, ठीक है। <clears throat> तो एक बात बताओ, पहला बंदा x kilometre की दूरी गया था, है ना। देखो <clears throat> मैं ये कह रहा हूं कि पहला बंदा d kilometre गया, यहां से यहां तक, ए से बी तक की दूरी d kilometre, तो पहले बंदे ने ए से बी तक d kilometre दूरी चली। दूसरा बंदा बी से ए तक आया तो उसने भी d ही किलोमीटर दूरी चली, तो दोनों ने मिलकर कुल दूरी कितनी चली, ये टू डी है। तो ध्यान देना, मैं निकाल रहा हूँ एवरेज स्पीड यानी कि औसत चाल।
तो औसत चाल बराबर क्या होता है याद रखिएगा। अरे चाल बराबर क्या बताया था मैंने, दूरी बटे समय, यही तो बताया था। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। चाल बराबर दूरी बटा समय होता है। लेकिन आगे एक शब्द लग गया है औसत, तो औसत का मतलब होता है कुल दूरी बटे कुल समय, कुल दूरी बटे कुल समय। तो कुल शब्द जुड़ जाएगा, बस ध्यान रखना, जब भी एवरेज आ जाएगा ना आगे तो यहाँ कुल जुड़ जाएगा और कुछ नहीं है। एक छोटी सी चीज़ है याद रखना, एवरेज स्पीड बराबर होता है कुल दूरी बटे कुल समय। एक छोटा सा सिद्धांत है, बहुत काम का सिद्धांत है, याद रखिएगा, आज के बाद <clears throat> कभी मत भूलना, ठीक है। और इसी को ध्यान में रख के अगर ए ने, ये जो कोई बंदा है यहाँ से जो ए से चला है वो एक्स की चाल से डी किलोमीटर गया, तो देखो डी किलोमीटर गया वो एक्स की चाल से, तो इतना समय लगा डी बटा एक्स। अरे यार इतनी दूर गया इस चाल से, दूरी बटे चाल समय होता है। तो मैं मुझे एक बात बताओ यार, पहला बंदा भी डी किलोमीटर जाएगा, यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, तो दूसरा बंदा यहाँ से यहाँ तक आ रहा है तो वो भी डी किलोमीटर जाएगा, तो दोनों के द्वारा चली गई कुल दूरी कितनी है, तो ये कुल दूरी आ गई डी प्लस डी। पहले ने भी डी दूरी चली, दूसरे ने भी डी दूरी चली। अब पहले बंदे का समय कितना लगा, तो मैंने कहा पहले बंदे ने डी दूरी जाने में एक्स की चाल से चला, तो डी दूरी गया एक्स की चाल से, दूसरा बंदा डी दूरी गया वाई की चाल से। यही तो आपकी एवरेज स्पीड है, कुल दूरी बटे कुल समय। तो एवरेज स्पीड क्या होगा, यही है कुल दूरी बटे कुल समय। तो डी प्लस डी कितना आ जाएगा, टू डी। और यहाँ देखना ये डी एक्स प्लस ये डी वाई, ये आगे D X plus D Y, और एलसीएम आ जाएगा एक्स वाई, ये एक्स वाई चला जाएगा ऊपर, तो इंटू एक्स वाई ऊपर हो गया। यहाँ से आप देखोगे तो टू डी एक्स वाई आ जाएगा, two D X Y divide by कितना आएगा, डी कॉमन ले लोगे यहाँ से, तो डी कॉमन ले लोगे तो एक्स प्लस वाई आ जाएगा, और यहाँ से डी से डी कटेगा, तो बताओ ये कितना आ गया, two X Y upon X plus Y. ये याद रखना, ठीक है। एवरेज स्पीड बराबर होगी two A B upon A plus B. ऐसे ही एक और एवरेज स्पीड होती है जब तीन व्यक्ति होते हैं, जैसे <coughs> ए से बी की दूरी उतनी है जितना बी से सी की दूरी है, तो एक बंदा ए से बी तक जा रहा है, दूसरा बंदा बी से सी तक जा रहा है, और तीसरा बंदा सी से डी तक जा रहा है। और अच्छी बात क्या पता है कि ये वाली दूरी, ये वाली दूरी और ये वाली दूरी बराबर है, तो यहाँ से कोई बंदा जेड की स्पीड से इधर जा रहा है, सपोज करो, है ना, जेड की स्पीड से इधर जा रहा है, मान लो जेड की स्पीड से, तो जेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है, और ये सब दूरियां बराबर है, ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी है। तो ध्यान देना, एक तो फॉर्मूला ये होता है जो मैंने प्रूव करके बताया है, इसी तरीके से एक और फॉर्मूला प्रूव हो जाएगा, एक और फॉर्मूला होगा एवरेज स्पीड का, याद रखना। जब ये तीन बराबर दूरियां चलेंगी अलग अलग स्पीड से, एक्स वाई जेड से, तो ये फॉर्मूला हो जाएगा फिर थ्री एक्स वाई जेड बटे में X Y plus Y Z plus Z X. Same to same इसी फॉर्मूले में वैल्यू रख के जब आप आगे प्रूव करोगे ना तो ये फॉर्मूला भी प्रूव हो जाएगा Y Z plus Z X. ठीक है, ये थोड़ा सा लंबा होता है सॉल्व करना, तो ये तो ये आप डायरेक्ट याद रखिएगा कि औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटे कुल समय, और जब दूरी बराबर हो, दूरी कांस्टेंट हो, दूरी निश्चित हो, तभी ये रिजल्ट्स लगेगा, ध्यान रखना। आप अलग अलग दूरियों में ये कॉन्सेप्ट नहीं लगा सकते हो। ए चल रहा है पंद्रह किलोमीटर, बी चल रहा है सत्रह किलोमीटर, उसकी चाल अलग है, इसकी चाल अलग है, तो फिर पूरा कॉन्सेप्ट अलग हो जाएगा। हाँ, कुल दूरी और कुल समय दे रखा हो तो डायरेक्ट इस फॉर्मूले से कर लेना, लेकिन अगर डिस्टेंस कांस्टेंट हो, ये ये कब का, ये दोनों कब लगेंगे ये भी बता रहा हूँ, ये दोनों फॉर्मूले एवरेज स्पीड के निकालने के कब लगेंगे, तो ये दोनों फॉर्मूले जब लगेंगे जब दूरी स्थिर हो, जब दूरी क्या हो, स्थिर हो, स्थिर यानी कि कांस्टेंट हो, याद रखना। ये बताओ, एक कार दिल्ली से गुरुग्राम साठ की स्पीड से जाती है, चालीस की स्पीड से आती है। पहली दिल्ली से गुरुग्राम जा रही है, दूसरी गुरुग्राम से दिल्ली आ रही है, डिस्टेंस कांस्टेंट है, तो डायरेक्ट एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होगा? फिर डिस्टेंस अलग अलग तो है नहीं, तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दो, दो X Y upon X plus Y, है ना। तो देखो दो गुणा एक्स गुणा वाई, दो गुणा साठ गुणा चालीस बटे साठ प्लस चालीस यानी कि सौ, तो इतना आंसर आ जाएगा अड़तालीस किलोमीटर पर आवर, ये आपकी एवरेज स्पीड हो जाएगी। एक ट्रक ड्राइवर 40 की स्पीड से चार घंटे गाड़ी चलाता है। अब देखिए चाल भी दे रखी है, समय भी दे रखा है, तो दूरी अलग आ गई दो सौ, एक सौ साठ आ गई। फिर एक घंटे आराम करने के बाद पचास की स्पीड से तीन घंटे गाड़ी चलाता है। एवरेज स्पीड क्या है? अब देखिए यहाँ दूरी भी है, समय भी है, अलग अलग है, तो एवरेज स्पीड कैसे निकालेंगे? तो देखो एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटे कुल समय। तो देखो पहले कोई आदमी चालीस की स्पीड से चार घंटे तक गाड़ी चलाता है, तो चालीस चौके एक सौ साठ यानी कि एक सौ साठ किलोमीटर गया, फिर एक घंटे सो गया वो, है ना, मान लो एक घंटे आराम किया, फिर पचास की स्पीड से तीन घंटे चला, पचास से डेढ़ सौ, एक सौ साठ किलोमीटर, एक सौ पचास किलोमीटर फिर चला, और कुल समय कितना लगा, ये तो कुल दूरी हो गई, कुल समय कितना लगा? तो देखो पहले चार घंटे गाड़ी चलाई, फिर एक घंटे आराम किया, फिर तीन घंटे गाड़ी चलाई। ये जो एक घंटे आराम किया ना, ये भी जुड़ेगा। कुल समय का मतलब है बर्बाद किया गया समय भी जुड़ना है, कुल का मतलब ही कुल होता है ना। सोलह पंद्रह इकतीस हो गया तीन सौ दस, और चार पाँच तीन आठ, आठ से भाग दे दो, आठ तिया चौबीस, चौबीस और सात बचेगा सत्तर हो गया, है ना, सत्तर, तो सात अठे छप्पन, सात नौ तिरसठ, सात नौ तिरसठ, उनचालीस पॉइंट समथिंग आएगा, उनचालीस पॉइंट पच्चीस आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला आंसर आएगा।
एक व्यक्ति अपनी यात्रा की कुल दूरी को तीन बराबर भागों में बांटता है। अब देखो तीन दूरियां हैं, ये पहला भाग, दूसरा भाग, तीसरा भाग, और ये तीनों बराबर दूरियां हैं। ये वही अभी जो समझा है, डिस्टेंस कांस्टेंट है। तो तीन अलग अलग चालों से जा रहा है, तो बताओ एवरेज स्पीड क्या है। तो आप बहुत सारे एलसीएम वाले तरीके से कर लो, लेकिन डायरेक्ट है वही बेसिक सवाल है। अब फॉर्मूला लगा दो ना, three A B C upon A plus B plus C, है ना। तो देखो थ्री एक्स वाई जेड, तो three into X into Y, ये एवरेज स्पीड है, average speed. Three X Y Z, तो three into X into Y into Z, है ना, बटे में एक्स वाई आठ छंग अड़तालीस सौ प्लस वाई जेड यानी कि छः तिया अठारह सौ प्लस जेड एक्स यानी कि आठ तिया चौबीस सौ। कितना आ गया ये, आठ चार बारह, आठ चार बारह और आठ बीस का शून्य हासिल, दो बचा, दो और ये दो चार और एक पाँच, पाँच चार नौ, नौ हज़ार आ गया है। तो डिवाइड बाय नौ हज़ार लिख दूँ डायरेक्ट में, डायरेक्ट है बिल्कुल, है ना। तो one two three, one two three और तीन तिया नौ से ये नौ भी कटेगा, आठ छंग forty eight kilometre per hour answer आ जाएगा आपका। तो forty eight kilometre per hour ये आपकी एवरेज स्पीड बन जाएगी, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। शताब्दी एक्सप्रेस पाँच घंटे में 700 किलोमीटर जाती है, 11 घंटे में इतने किलोमीटर जाती है। एवरेज स्पीड क्या है, एवरेज स्पीड चाहिए वो भी मीटर पर सेकंड में, तो एवरेज स्पीड क्या हो जाएगी, कुल दूरी बटे कुल समय। देखो 700 किलोमीटर गई और 1012 ये गई, 1712 किलोमीटर, यानी कि 1712 किलोमीटर कुल दूरी गई है। और कुल समय कितना लगा, पाँच घंटे वहाँ, ग्यारह घंटे यहाँ, सोलह घंटे लगे। तो सोलह घंटे में इतना गई है, तो आप डिवाइड कर दो, सोलह एकम सोलह, भाग नहीं जाएगा तो शून्य, दस आ रहा है क्या कहीं पे, देखो दस यहीं पे है, तो वन जीरो सेवन आंसर आ जाएगा, है ना। इतने इतने sorry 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 इतने तो किलोमीटर पर आवर है ये, इसको मीटर पर सेकंड में बदलना है ना, तो पाँच बाई अठारह का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। तो पाँच बाई अठारह का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, डिवाइड बाई अठारह आ गया है। हम्म अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौपन, तो अठारह दूना छत्तीस, छत्तीस, अठारह तिया चौपन यानी कि सत्रह बचेगा, एक सौ पचहत्तर आ गया, है ना। अठारह एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी आ गया, अठारह गया, दस माइनस आठ दो बचेगा, दो गया सोलह, एक सौ बासठ, अठारह नौ एक सौ बासठ, तो अठारह नौ एक सौ बासठ, एक सौ बासठ, दस बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर, तेरह बचेगा ये, यानी कि उनतीस सही तेरह बाई अठारह आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी वाला। ये पाँच बाई अठारह का मल्टीप्लाई इसलिए किया क्योंकि मुझे मीटर पर सेकंड में डेटा चाहिए था, ठीक है ना।
पी एक कार को पाँच घंटे चलाता है, <clears throat> पी एक कार को पाँच घंटे चलाता है, बैटरी जाने वाली है आपके करियर की तरह। <clears throat> पी एक कार को पाँच घंटे चलाता है, प्रत्येक घंटे के बाद एक कार की चाल को दोगुना कर देता है, पाँचवें घंटे में उसकी चाल 128 है। अच्छा, मतलब हर घंटे चाल डबल कर रहा है, तो एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, पाँच घंटा, ठीक है। पाँचवें घंटे उसकी चाल 128 है, तो हर घंटे उसने चाल डबल करी। अगर उसने हर घंटे चाल डबल करी है, ध्यान देना, हर घंटे चाल डबल करी है, आप भी जानते हो कैसे डबल करी होगी, यानी कि यहाँ इसका आधा रहा होगा चौंसठ, यहाँ इसका बत्तीस, यहाँ सोलह, यहाँ आठ, है ना। आपसे पूछा एवरेज स्पीड बताओ, तो एवरेज स्पीड क्या आती है? कुल दूरी बटे कुल समय। कुल दूरी जोड़ो फटाफट, देखो चौंसठ और छत्तीस सौ होता है, छत्तीस नहीं है ये, मतलब बत्तीस है, चार और उधर उधार ले लो, चार अगर मैं इधार उधार ले लूँ तो सौ ही आ गया, और चार इधर से कम हो गए बारह, तो ये एक सौ बीस और एक सौ बीस, दो सौ चालीस और आठ दो सौ अड़तालीस, टू फोर्टी एट आ गया ये। टू फोर्टी एट किलोमीटर जा रहा है ये। कितने टोटल पाँच घंटे गाड़ी चला गाड़ी चलाई है, तो पाँच से डिवाइड कर दो, ठीक है ना, फोर्टी नाइन पॉइंट सिक्स आ गया आपका आंसर यहाँ पे। चलिए एक सवाल और कर लेते हैं, फिर बैटरी चेंज कर लेता हूँ। एक व्यक्ति अपनी कार को 24 किलोमीटर तक 48 की गति से चलाता है, डेढ़ घंटे के लिए वो 80 की चाल से चलाता है पूरी। ये सवाल तो होमवर्क है, कुल दूरी बटे कुल समय है, आप इसको ट्राई करिएगा, बेसिक सवाल एकदम, है ना। 16 की चाल से छियानवे किलोमीटर गया, पाँच घंटे में 21 किलोमीटर तक दूरी चलाई, ये भी एवरेज स्पीड का फॉर्मूला है, तो होमवर्क है। तो कुल दूरी बटे कुल समय कर लेना, ठीक है, कुल दूरी लिखना है, ऊपर कुल दूरी लिखना, भाई 16 की स्पीड से 96 किलोमीटर गया तो कुल दूरी 96 आ गई। चलो बता देता हूँ, उसको होमवर्क करना, इसका आंसर करना, ये एवरेज स्पीड वाला सवाल है, इसका होमवर्क लिखना, average speed homework answer is ये, है ना। देखो पहले 96 किलोमीटर गया, फिर अगली बार पाँच घंटे तक 21 की स्पीड से गाड़ी चलाई, तो इक्कीस पंजे एक सौ पाँच किलोमीटर फिर गया, तो ये कुल दूरी गया इतना, और कुल समय कितना लगा, तो देखो 16 की स्पीड से छियानवे किलोमीटर जाने में सोलह चंग छियानवे, छः घंटे पहले लगे, फिर बाद में पाँच घंटे लगे, तो बताओ ये कितना आ गया, छः पाँच ग्यारह, नौ दस उन्नीस और एक बीस, दो सौ एक बटे ग्यारह आ गया, तो ग्यारह एकम ग्यारह, नौ बचेगा, है ना, ग्यारह आठ अठासी, नब्बे नब्बे इक्यानवे, तीन बचा, है ना, तीस आ गया, तो ग्यारह दूना बाईस, एटीन पॉइंट टू समथिंग आएगा, एटीन पॉइंट टू सेवन आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है।
हाँ, एक सवाल और कर लें फिर बैटरी चेंज करते हैं। <laughs> एक आदमी रेलगाड़ी द्वारा आठ अस्सी की चाल से बारह सौ किलोमीटर जाता है, ठीक है, ये भी वही है यार, कुल दूरी बटे कुल समय। अस्सी की चाल से एक सौ बीस किलो बारह सौ किलोमीटर गए, यानी कि पंद्रह घंटे लग गए, यहाँ चालीस घंटे लग गए, पंद्रह घंटे चालीस घंटे, देखो ये पंद्रह घंटे यहाँ लग गए है ना, फिर चालीस घंटे यहाँ लग गए, फिर चार सौ की स्पीड से हज़ार किलोमीटर गया, यानी कि यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो कटेगा, ढाई घंटे यहाँ लग गए है ना। फिर पचास की स्पीड से दो सौ किलोमीटर गए, चार घंटे यहाँ लग गए, कितना आ गया चालीस और दस पचास, पचपन, पचपन और चार उनसाठ और दो इकसठ पॉइंट पाँच, यानी कि इकसठ पॉइंट पाँच घंटे लग गए टोटल, इकसठ पॉइंट पाँच किलोमीटर <clears throat> इकसठ पॉइंट पाँच घंटे लग गए टोटल कितना जाने में। तो पहले गया बारह सौ किलोमीटर, फिर सोलह सौ, बारह सोलह अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस दस अड़तीस सौ, अड़तीस और दो चालीस सौ, यानी कि चालीस सौ, यानी कि चार हज़ार किलोमीटर, चार हज़ार किलोमीटर जाने में उसकी एवरेज स्पीड टोटल टाइम इतना लगा। तो एवरेज स्पीड आप इसको डिवाइड कर लेना और कुछ नहीं है, है ना, यही आपकी एवरेज स्पीड है, बेसिक सवाल है, ठीक है। एक सवाल और कर ही लेते हैं। चार घंटे में साढ़े आठ की स्पीड से चलता है, तो देखो साढ़े आठ की स्पीड से चार घंटे चला, यानी कि साढ़े आठ का डबल सत्रह, सत्रह का डबल चौंतीस, है ना, दो बार डबल करना है। चार घंटे का मतलब क्या होता है, दो गुणा दो, तो साढ़े आठ गुणा चार या साढ़े आठ का डबल सत्रह, सत्रह का डबल चौंतीस, चौंतीस किलोमीटर पहले गया है ना, फिर पहले चौंतीस किलोमीटर गया, फिर फिर ऑटो चलाया डेढ़ घंटे के लिए बीस की स्पीड से, तो बीस गुणा डेढ़ यानी कि तीस किलोमीटर फिर चला, है ना। फिर वाई घंटे तक चार की स्पीड से चला, तो चार वाई किलोमीटर फिर गया, तो ये इतनी दूर गया है टोटल। टोटल टाइम कितना लगा, तो देखो पहले चार घंटे फिर डेढ़ घंटे, चार और पाँच साढ़े पाँच और प्लस वाई, तो साढ़े पाँच घंटे प्लस वाई घंटे, ठीक है। और इस प्रकार उसकी एवरेज स्पीड कितनी रही, दस। तो ये औसत चाल बराबर आ गया कुल दूरी बटे कुल समय। आप इसका मल्टीप्लाई यहाँ कर दो तो दस गुणा साढ़े पाँच यानी कि पचपन आ गया, प्लस दस वाई बराबर ये कितना है, तीन तीन छः चार चौंसठ, तो चौंसठ प्लस चार वाई आ गया ये, है ना, चार वाई दस वाई यानी कि छः वाई, और पचपन दस पैंसठ यानी कि नौ बचा, तो वाई बराबर कितना आ गया, डेढ़ आ गया, वाई बराबर डेढ़ आ गया, वाई की वैल्यू वन पॉइंट फाइव आ गई आंसर आपका, ठीक है। कितने सवाल बचे हैं भाई इसके, दो सवाल और बचे हैं, <clears throat> अगर दो हो गए तो ठीक है, वरना फिर रेशो पे चल देंगे। <coughs> बैटरी है अभी तो चलो। आनंद पाँच घंटे के पहले अंतराल में फिफ्टी की स्पीड से गाड़ी चला रहा है, पचास की स्पीड से पाँच घंटे गाड़ी चलाई उसने। क्या सवाल है ये, पचास की स्पीड से पहले अंतराल में पचास की स्पीड से गाड़ी चलाई, दूसरे अंतराल में उसने चाल में ट्वेंटी परसेंट की वृद्धि कर दी। <clears throat> एक काम करते हैं ना, कितने अंतराल है भाई, तीसरे अंतराल के पहले दो अंतराल में एवरेज स्पीड है, चलो ठीक है। आनंद पहले पाँच घंटे के लिए पचास की स्पीड से एक निश्चित दूरी तय करता है, तो देखो फिफ्टी की स्पीड से 50 की स्पीड से वो पहले पाँच घंटे तक गाड़ी चलाता है, ये यानी कि टोटल 250 किलोमीटर गया है वो, है ना, ठीक है, पहले अंतराल में। तो ये पहला अंतराल था, है ना, ये पहला अंतराल था। अब दूसरे अंतराल में क्या कर रहा है वो ध्यान से समझना। दूसरे अंतराल में उसने चाल में 20 परसेंट की वृद्धि कर दी, चाल 20 परसेंट बढ़ा दी, तो 20 परसेंट बढ़ा दी यानी कि 50 का 20 परसेंट कितना होता है 10, 10 बढ़ा दी तो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है। ये 60 कैसे आया समझ में आया? जो पुरानी चाल है उसको 20 परसेंट बढ़ा दिया, 50 को 20 परसेंट बढ़ा दिया, 20 परसेंट होता है एक बटे पाँच, यानी कि 5 से एक बढ़ा के 6 कर दिया, या 120 परसेंट कर दी चाल, तो 50 का 120 परसेंट साठ होता है, है ना, 60 की चाल से, जिसके कारण पहले अंतराल की तुलना में 20 परसेंट अधिक दूरी तय की, मतलब पहले से 20 परसेंट ज़्यादा दूरी तय की उसने। तो पहले 250 थी, 250 का 10 परसेंट होता है 25, 20 परसेंट होता है 50, यानी कि इससे 50 ज़्यादा, यानी कि 300 किलोमीटर अब दूरी तय कर रहा है वो। तो एक बात बताओ, अगर 60 की स्पीड से 300 किलोमीटर गया तो यहाँ पे भी समय कितना लगा, 5 घंटे ही तो लगे होंगे, ठीक है, 60 पंजे 300 होता है, है ना। फिर ये बोल रहा तीसरे अंतराल में, अब तीसरा अंतराल आ गया यहाँ पे। तीसरे अंतराल में क्या कर रहा है कि पहले दो अंतराल की औसत चाल से तय कर रहा है वो। तो पहले दो अंतराल का एवरेज स्पीड कितना बनेगा, <coughs> तो देखो पहले दो अंतराल की कुल दूरी कितनी है, तो कुल दूरी आ गई आपकी छः, तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, ये पाँच और ये जीरो, साढ़े पाँच सौ किलोमीटर गया पहले दो अंतराल में, और टोटल समय लगा है दस घंटे का, तो डिवाइड बाय दस घंटे कर लो, तो ये कितना आ गया पचपन, यानी कि वो तीसरे अंतराल में पचपन की स्पीड से चला है। ये पचपन कहाँ से आया समझ में आया? पहले दो अंतराल में कुल दूरी इतनी चली थी, कुल समय इतना लगा था, पाँच पाँच दस घंटे, टोटल इतने किलोमीटर यानी कि साढ़े पाँच सौ किलोमीटर कुल दूरी बटे कुल समय, इन दोनों पहले दोनों अंतरालों का एवरेज निकाला तो तीसरी उसकी चाल आ गई। तो ये जो इन दोनों अंतरालों का जो औसत चाल है ना, वही तीसरे अंतराल में उसकी चाल है, ये बोल रहा है सवाल में। ये सवाल बहुत तगड़ा है, फेफड़े हाथ में आ जाएंगे अगर लैंग्वेज नहीं समझे तो। ये बहुत रद्दी, पर अगर लैंग्वेज ही नहीं समझे तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। पचपन की स्पीड से, पचपन की स्पीड से क्या कर रहा है वो तीसरे अंतराल में पहले दो अंतराल की औसत चाल से दूसरे अंतराल की दूरी की तुलना में दस परसेंट अधिक दूरी तय करता है, इससे भी दस परसेंट ज़्यादा दूरी तय कर रहा है ना, दूसरे अंतराल की दूरी की तुलना में दस परसेंट ज़्यादा, इसका दस परसेंट ज़्यादा, यानी कि तीन सौ तीस का दस परसेंट तीस होता है, अब तीस ज़्यादा दूरी तय कर रहा है, यानी कि तीन सौ तीस किलोमीटर जा रहा है वो। तो एक बात बताओ, पचपन की स्पीड से तीन सौ तीस जा रहा है, यानी कि छः घंटे चला है, और क्या, पचपन छंग तीन सौ तीस, पाँच छंग तीस, पाँच छंग तीस, बिल्कुल सही, ठीक है। तो तीनों अंतरालों को पूरा करने में कुल कितना समय लगा, टोटल टाइम पूछा है, तो पाँच पाँच दस और छः सोलह, यानी कि सोलह घंटे टोटल लगे हैं, सिक्सटीन आवर्स। ये हमारे सवाल का आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। एक सवाल और कर ही लेते हैं, ठीक है, ये वाला ढंग से समझना।
ए से बी तक की यात्रा करते समय राघव एक चौथाई दूरी दस की स्पीड से तय करता है, अगली एक चौथाई पंद्रह की स्पीड से, अगली एक चौथाई बीस की स्पीड से, अंतिम चौथाई दूरी तीस की स्पीड से तय करता है। ठीक उसी मार्ग पर यात्रा करते समय मनीष अपनी यात्रा में लगने वाले कुल समय का एक चौथाई भाग दस की स्पीड से तय करता है, अगली चौथाई पंद्रह, फिर कुल समय का अगला चौथाई भाग बीस से, और उसकी यात्रा है तो लिया गया कुल समय का अंतिम चौथाई भाग तीस की चाल से तय करता है। अपनी यात्रा के दौरान राघव की एवरेज स्पीड वाई रही और मनीष की जेड रही, तो जेड माइनस वाई, दोनों की एवरेज स्पीड का अंतर पूछा है, कुछ नहीं है, रद्दी सवाल है। देखो ढंग से समझना, लिसन केयरफुली, है ना। <clears throat> देखो क्या होता है, ए से बी तक जा रहे हैं दो लोग हैं, एक राघव है और एक मनीष है, है ना। एक कहाँ गया, एक राघव है और एक मनीष है, है ना। राघव की average speed Y kilometre per hour है, मनीष की average speed Z kilometre per hour है। दोनों जा रहे हैं ए से बी तक, ठीक है। एवरेज स्पीड निकालनी है टोटल हमें। एक बात बताओ, पहले मैं किसको दौड़ा दूं, राघव को दौड़ा देता हूं, चलो पहले मैं राघव से चला देता हूं, तो पहले मैं राघव को चला देता हूं, फिर मैं मनीष को दौड़ा दूंगा, ठीक है, फिर मैं मनीष को दौड़ा दूंगा। अब राघव की चाल को हमने कितना माना है, वाई, चलो ठीक है। मुझे एक बात बताओ, पहले वो क्या कर रहा है, एक चौथाई दूरी जा रहा है दस की स्पीड से, है ना, एक चौथाई दूरी। तो मैंने कहा चलो ठीक है, एक चौथाई दूरी दस की स्पीड से गया, एक चौथाई दूरी दस की स्पीड से, अगली एक चौथाई पंद्रह की स्पीड से, फिर अगली एक चौथाई बीस की स्पीड से, अगली एक चौथाई तीस की स्पीड से, यानी कि हर बार एक चौथाई एक चौथाई एक चौथाई एक चौथाई दूरी जा रहा है, यानी कि बराबर दूरी जा रहा है, है ना भाई। जितना जो भी टोटल दूरी है उसका एक चौथाई ए चल रहा है, एक चौथाई दस की स्पीड से, फिर एक चौथाई इतनी, फिर एक चौथाई उतनी, मतलब टोटल जो भी दूरी है उसका वन फोर्थ चला है वो। तो मैंने कहा एक काम करता हूं मैं, पहला बंदा दस की स्पीड से गया, है ना, यहां मैं लिख लेता हूं उनकी स्पीड, ठीक है, यहां मैं लिख लेता हूं डिस्टेंस, यहां मैं लिख लेता हूं उनका टाइम, है ना, ढंग से समझना। पहला बंदा दस की स्पीड से गया, दूसरा बंदा पंद्रह, फिर बीस तीस, पंद्रह बीस तीस, दस पंद्रह बीस तीस, है ना, दस पंद्रह बीस तीस, एलसीएम कितना आ गया डिस्टेंस का सिक्सटी, तो ये हमारा डिस्टेंस आ गया सिक्सटी किलोमीटर का, ये मैंने मान लिया सिक्सटी किलोमीटर डिस्टेंस है आपका, है ना। एक बात बताओ, दस की स्पीड से साठ किलोमीटर गया तो छः घंटे लगे, पंद्रह की स्पीड से साठ किलोमीटर गया तो पंद्रह चौके साठ, चार घंटे लगे, बीस की स्पीड से साठ गए तो बीस या साठ, तीन घंटे लगे, और तीस की स्पीड से साठ किलोमीटर गए तो तीन दूनी छः, दो घंटे लगे, है ना। यानी कि मैं कह सकता हूँ कि पहला बंदा भी साठ किलोमीटर गया, दूसरा भी साठ किलोमीटर, तीसरा भी साठ किलोमीटर, चौथा भी साठ किलोमीटर, यानी कि कुल दूरी गए हैं वो साठ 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 साठ, दो सौ चालीस किलोमीटर। तो मैंने कहा जो एवरेज स्पीड है ना वाई, औसत चाल।
औसत चाल y बराबर वो आ गई टोटल Distance 60 प्लस 60 प्लस 60 प्लस 60, यानी कि 60 गुणा 4, है ना। और कुल समय कितना लगा, 6 और 4 10, 10 3 13, 13 2 15, 15 घंटे में। तो 15 से 60 कटेगा 4 बार, 4 चौके 16, यानी कि 16 किलोमीटर पर आवर उसकी एवरेज स्पीड हो गई। किसकी, राघव की, ठीक है। ये राघव की एवरेज स्पीड आ गई हमारी इतने किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब मनीष की बात करते हैं। अब मनीष के केस में थोड़ा सा चेंजेस है, ढंग से समझना है इसको। मनीष क्या कर रहा है, देखो यहाँ पे ठीक उसी मार्ग पर यात्रा करते समय मनीष मनीष क्या कर रहा है कि अपनी यात्रा में लगने वाले कुल समय का, मनीष जितना भी समय लग रहा है ना, कुल समय पूरी यात्रा फिनिश करने में मनीष को, उस कुल समय का जो एक चौथाई है ना, उसमें वो चौथाई भाग जा रहा है 10, है ना। कुल चौथाई, कुल समय का एक चौथाई भाग 10 की स्पीड से, अगला एक चौथाई भाग 15 की स्पीड से, कुल समय का अगला एक चौथाई भाग 20 की स्पीड से, और उसकी यात्रा है तो कुल समय का अंतिम चौथाई भाग 30 की स्पीड से गया। अब यहाँ पे समय नहीं दे रखा है, तो मैंने कहा देखो जो भी समय है उसका एक चौथाई घंटे तक ट्रेवल कर रहे हैं वो, है ना। मैंने कहा मनीष के केस में कि माना माना कुल समय कितना है, माना कुल समय है 4 घंटे, सपोज करो, है ना, कि माना कुल समय लगे हैं मनीष को पूरी यात्रा फिनिश करने में 4 घंटे। तो इसका मतलब यह हुआ कि 4 घंटे में से पहले 1 घंटे तक वो 10 की स्पीड से चलता रहा, फिर 1 घंटे तक मतलब कुल चौथाई का एक एक बटे चार भाग, यानी कि 4 घंटे का एक बटे चार एक घंटे तक 15 की स्पीड से चला, फिर एक घंटे तो एक घंटे तक 20 की स्पीड से चला, और आखिरी जो 1 घंटा है वो भी 30 की स्पीड से चला। तो मुझे एक बात बताओ, अगर मैंने कुल समय ही 30 किलोमीटर मान लिया, कुल समय ही 4 घंटे मान लिया, तो जो मनीष है वो पहले 1 घंटे तक 10 की स्पीड से गया, अगर 1 घंटे तक 10 की स्पीड से गया तो कितनी दूर गया, 10 किलोमीटर, ये 10 किलोमीटर गया। फिर 1 घंटे तक 15 की स्पीड से गया तो 15 किलोमीटर गया, फिर 1 घंटे तक 20 की स्पीड से गया तो 20 किलोमीटर गया, फिर 1 घंटे तक 30 की स्पीड से गया तो 30 किलोमीटर गया। ये मनीष के द्वारा चली गई कुल दूरी है। कुल दूरी को कुल समय यानी कि 4 घंटे से अगर मैं डिवाइड कर दूं तो क्या इसकी एवरेज स्पीड आ जाएगी क्या एक्स? इसकी औसत चाल क्या है, एक्स है। बोलो तो देखो 30 और 20 60, 60 और 10 70, 70 और 8, 70 और 10 80, 5 पिचासी, पिचासी बटे चार आ गया ये। तो पिचासी के बटे में 4 आ गया, यानी कि ये 4 दूनी 8, 4 एकम 4, 4 दूनी 8, 4 पंजे 20, ठीक है। 21.25 किलोमीटर पर आवर आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। लेकिन हमें ये नहीं पूछा है, है ना, क्या पूछा है हमसे, तीन दो पाँच एक छः सात, एक मिनट, तीन दो पाँच और एक छः और एक सात पाँच, अच्छा पिचहत्तर आएगा, माफ़ करना पिचहत्तर, तो पिचहत्तर आएगा तो ये कितना आएगा, अठारह चौके बहत्तर, अठारह पॉइंट पिचहत्तर आ जाएगा ये, है ना, eighteen point five kilometre per hour आ गया। तो आपसे क्या पूछा हुआ है यहाँ पे, z माइनस वाई बताइए। तो देखो z माइनस वाई निकालना है, तो z कितना है, z है हमारा, अरे अच्छा ये x नहीं है z है, है ना, हाँ तो z है, तो z माइनस एक्स यानी कि अठारह पॉइंट पिचहत्तर में से सोलह गया, अठारह पॉइंट पिचहत्तर में से सोलह गया, तो अठारह पॉइंट पिचहत्तर माइनस सोलह यानी कि आ गया दो पॉइंट पिचहत्तर, तो दो पॉइंट पचहत्तर किलोमीटर पर आवर ये उनकी एवरेज स्पीड में डिफरेंस आ गया, two point seven five kilometre per hour, option number D मेरा आंसर आएगा। बोलो समझ में आया? ठीक है, अब मैं बैटरी चेंज कर लेता हूँ क्योंकि रेशो एक नया कॉन्सेप्ट आ रहा है। ठीक है, एक मिनट देना। चलिए रेशो मेथड समझते हैं अब। देखिए रेशो मेथड आप जानते हो यार, डिस्टेंस कांस्टेंट होती है तो टाइम स्पीड का इन्वर्स हो जाता है। ठीक है, जैसे जब डिस्टेंस कांस्टेंट हो, आप जानते हो कि जब डिस्टेंस कांस्टेंट होगा तो क्या होगा, अगर स्पीड का रेशो दे रखा है मुझे ए से बी, तो टाइम का रेशो क्या हो जाएगा, बी से ए, है ना। ये बेसिक सा सिद्धांत है जो आप जानते हो। ठीक है, ये टाइम का रेशो दे देगा तो स्पीड उसका उल्टा हो जाएगी, एक दूसरे के उल्टे होते हैं ये दोनों, याद रखिएगा। ठीक है, छोटी सी बात है। और ये कब होगा, केवल तब होगा जब डिस्टेंस कांस्टेंट होगी, केवल तब। ठीक है, ये कभी भी मत कर देना हर सवाल में, है ना, ये बात याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल में क्या बोला हुआ है ढंग से समझना। एक व्यक्ति एक निश्चित चाल से एक निश्चित दूरी तय करता है। ये बोल रहा है कोई दूसरा व्यक्ति तीन गुना समय में 25% दूरी तय करता है, पहले व्यक्ति की चाल दूसरे व्यक्ति की चाल का अनुपात बताइए। देखो पहला व्यक्ति क्या है, एक निश्चित चाल से एक निश्चित दूरी तय करता है। मान लो कोई दूरी है डी, है ना, कोई एक कांस्टेंट स्पीड है एस मान लेते हैं, है ना, या समय मान लेते हैं, चलो कुछ भी।
ठीक है, मान लेता हूँ पहले कोई बंदा डी किलोमीटर टी घंटे में जा रहा था, तो ये उसकी स्पीड आ गई डी बाई टी, है ना, एस वन बर, एस बराबर डी बाई टी आ गई। अब दूसरा बंदा क्या है कि कोई दूसरा व्यक्ति है वो तीन गुना समय ले रहा है, तो समय पहला बंदा तो टी समय ले रहा था, तो दूसरा बंदा क्या कर रहा है कि दूसरा बंदा तीन गुना समय ले रहा है, तो थ्री टी, है ना, और क्या कर रहा है कि 25% दूरी तय कर रहा है, यानी कि ये जो बंदा दूरी तय कर रहा था ना उसका 25% यानी कि एक बटे चार दूरी तय कर रहा है, तो 25% डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, 25% होता है एक बटे चार, एक बटे चार डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। ये जो बटे का चार, ये चार है, ये बटे का, ये यहाँ आ जाएगा। तो मैंने कहा एक काम करो, ये डी से डी कटेगा, टी से टी कटेगा, तो ये यहाँ आया तो वन, और यहाँ पे कितना आया एक बटे बारह आ गया। तो जब आप रेशो सॉल्व करोगे तो ये बारह यहाँ आ जाएगा, यानी कि रेशो आ गया ट्वेल्व रेशो वन, है ना, बारह अनुपात एक। तो ये आपके सवाल का आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलो, दो कस्बों के बीच की दूरी बहत्तर की चाल से साढ़े सात घंटे में तय की जाती है। चाल को 25 परसेंट अगर बढ़ा दें तो टाइम कितना बचेगा, बचत पूछिए आपसे। स्पीड बढ़ा रहा है 25 परसेंट, डिस्टेंस वही है, कांस्टेंट है, है ना। कस्बों के बीच की दूरी है बहत्तर किलोमीटर, जो भी है वही है, है ना, दूरी तो अलग है नहीं। स्पीड कितना बढ़ा दी उसने 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट होता है एक बटे चार, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे चार, तो स्पीड बढ़ा रहा है वो, है ना, स्पीड बढ़ा रहा है एक बटे चार, यानी कि स्पीड चार से पाँच कर दी उसने। अगर स्पीड चार से पाँच कर दी, ठीक है, तो टाइम कितना लगेगा, टाइम कितना लगेगा पाँच से चार, टाइम कितना लगेगा पाँच से चार। पहले अगर वक्त पाँच लग रहा था तो अभी चार ही लगेगा, है ना। और ये बोल रहा है कि कस्बों के बीच की दूरी बहत्तर की स्पीड से साढ़े सात घंटे में तय की जाती है। इसका मतलब ये है कि बहत्तर की स्पीड से अगर वो साढ़े सात घंटे चला है, तो बहत्तर की स्पीड से साढ़े सात घंटे चला है, तो एक बात बताओ, साढ़े सात घंटे तय की जाती है, तो अभी अगर स्पीड बढ़ा लेगा तो कितना समय बचेगा। तो देखो पहले कितना वक्त लग रहा था, तो पहले आपका साढ़े सात घंटे लग रहा था, सात घंटे तीस मिनट, सात घंटे का मतलब होता है सात छंग बयालीस, चार सौ बीस मिनट और तीस मिनट वो चार सौ पचास मिनट, यानी कि पहले चार सौ पचास मिनट लग रहा था, है ना, यानी कि पाँच का कितना गुना है नब्बे, तो अभी समय कितना बच रहा है एक, भाई पहले पाँच वक्त लग रहा था, अभी एक वक्त कम लग रहा है, यही तो बचत है एक मिनट की, एक यूनिट की। इस एक का भी नब्बे गुना कर दीजिए तो नब्बे मिनट आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। नब्बे मिनट क्या होता है, डेढ़ घंटे को बोलते हैं नब्बे मिनट, तो एक घंटा तीस मिनट, ऑप्शन नंबर सी मेरा आंसर आएगा, ठीक है ना, ये नाइन्टी मिनट्स आ जाएगा। एक व्यक्ति के स्थान से नौ और बारह की चाल से चलते हैं, यात्रा को पूरा करने में पहला व्यक्ति दूसरे से बीस मिनट ज़्यादा लेता है। देखिए दोनों की स्पीड है क्रमशः नौ से बारह, तो आप रेशो निकालेंगे तीन तीन नौ, तीन चौके बारह, यानी कि इन दोनों की चाल का अनुपात आ गया तीन से चार, ये स्पीड का रेशो है। तो टाइम का रेशो कितना आएगा चार से तीन, यानी कि पहले बंदे को चार मिनट लग रहे हैं तो दूसरे को तीन मिनट, यानी कि जो पहला बंदा है वो दूसरे से कितना मिनट ज़्यादा ले रहा है, एक यूनिट ज़्यादा ले रहा है, एक यूनिट ज़्यादा ले रहा है, वो कह रहा है बीस मिनट ज़्यादा ले रहा है। एक यूनिट बीस मिनट के बराबर है, एक यूनिट बीस मिनट के बराबर है। तो यात्रा की दूरी पूछिए, दूरी के लिए पहले मुझे समय पता होना चाहिए। समय कोई सा भी निकाल लो, आपकी जो श्रद्धा भावना हो, भक्ति हो, तीन निकाल लो, चार निकाल लो, चलो चार की वैल्यू कितनी आ गई, चार गुणा बीस, बीस चौके अस्सी मिनट आ गया। और जो पहला बंदा है उसका टाइम निकाला है मैंने ये चार यूनिट, तो उसकी स्पीड थी नौ किलोमीटर प्रति घंटे, यानी कि नौ की स्पीड से वो अस्सी मिनट जाएगा। तो नौ की स्पीड से अगर वो अस्सी मिनट चला है, अस्सी मिनट, अस्सी मिनट है, इसको घंटे में बदलने के लिए क्या करेंगे, साठ का भाग देंगे, तो जीरो जीरो कटेगा, आठ नौ में बहत्तर बटे छः कितना आ गया, बारह बार, तो बारह किलोमीटर डिस्टेंस आ गई। ये यहाँ से दूरी है। डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, तो स्पीड इंटू टाइम ही तो डिस्टेंस होती है, यानी कि है ना बारह किलोमीटर ये दूरी आ जाएगी। ये बारह कैसे आया, आठ में नौ का मल्टीप्लाई करके छः का भाग देना, बारह आ जाएगा। एक शिक्षक सात घंटे में बाईस किलोमीटर की दूरी तय करता है, आंशिक रूप से दो की स्पीड से पैदल चलता है और बाकी बची हुई चार की स्पीड से साइकिल से चलता है। पैदल चली गई दूरी कितनी है, तो ऑप्शन से ही कर सकते हो आप। ये बोल रहा है पैदल तय की गई दूरी कितनी है। मैंने कहा एक काम करो भाई, टोटल सात घंटे तक चला है और टोटल बाईस किलोमीटर चला है, मान लेता हूँ पैदल छः किलोमीटर गया है, तो पैदल उसकी स्पीड कितनी है, दो, तो छः दूनी बारह, यानी कि बारह यहाँ से गया है, तो प्लस है ना, है ना, छः दूनी बारह, नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट, दो की स्पीड से छः किलोमीटर गया, देखो है ना, दो की स्पीड से, ये तो आंसर होगा नहीं, दो की स्पीड से छः किलोमीटर गया तो यहाँ तीन घंटे लग गए, तीन घंटे लग गए इस छः किलोमीटर जाने में। अब बचे कितने, चार घंटे, तो चार घंटे में अब उसको चार की स्पीड से सोलह किलोमीटर चला जाएगा, तो छः ये सोलह वो सोलह छः बाईस हो जाएगा, क्या हो रहा है ना? <coughs> यही आंसर आ गया आपका, और क्या, पहले ही ऑप्शन आ गया। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं। देखो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये बंदा साइकिल से भी जा रहा है, पैदल भी जा रहा है, साइकिल से भी जा रहा है, वॉक करके भी जा रहा है, पैदल भी जा रहा है। टोटल वो 22 किलोमीटर जा रहा है। टोटल कितनी दूर जा रहा है, 22 किलोमीटर, वो भी कितने, सात घंटे में, सात घंटे में 22 किलोमीटर जा रहा है, इतना हमें दे रखा है, ठीक है। मैंने ऑप्शन उठाया पहला कि मान लो छः किलोमीटर गया पैदल, तो पैदल गया वो छः किलोमीटर, अब चूंकि आप खुद सोचो कि पैदल उसकी स्पीड है दो किलोमीटर प्रति घंटे की, तो अगर वो दो किलोमीटर प्रति घंटे जाता है तो छः किलोमीटर जाने में उसके कितने घंटे लग गए होंगे, तीन घंटे। तो चार सात घंटे में से, ध्यान देना, सात घंटे में से तीन घंटे यहाँ लग गए तो चार घंटे यहाँ लगे होंगे, तभी तो तीन और चार सात घंटे होंगे टोटल। अब मुझे एक बात बताओ, चार घंटे तक चला साइकिल से, लेकिन साइकिल से उसकी स्पीड है चार किलोमीटर प्रति घंटे की, तो चार की स्पीड से चार घंटे चला वो, तो इसका मतलब चार की स्पीड से चार घंटे यानी कि सोलह किलोमीटर चला वो। तो मुझे बताओ सोलह किलोमीटर यहाँ चला, छः किलोमीटर यहाँ चला, सोलह प्लस छः ही तो बाईस होता है, तो सेटिस्फाई कर गया, यानी कि पहला ही ऑप्शन आंसर आएगा। ऐसे सारे ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं करेंगे, है ना, तो ये आंसर हो जाएगा हमारा। इसको आप एलिगेशन से भी कर सकते हो, सेकेंड मेथड और है एलिगेशन वाला, ठीक है, एलिगेशन से भी कर सकते हो कि अगर टोटल दूरी गया है बाईस किलोमीटर सात घंटे में, तो एक गया है वो पैदल, पैदल उसकी स्पीड दो है, साइकिल से उसकी स्पीड चार है, और ये एवरेज स्पीड हो गई उसकी। ये सात हटाने के लिए आप क्या करोगे, सात का मल्टीप्लाई यहाँ भी कर दो, यहाँ भी कर दो, यहाँ भी कर दो, ठीक है। तो सात दूना ये कितना आ गया, चौदह घंटे, सात चौके ये अट्ठाईस आ गया, और ये सात से सात हट गया तो ये बाईस बचा। आप यहाँ घटा दीजिए तो ये आ गया छः, और ये भी कितना आ गया छः, नहीं ये आठ आ जाएगा, ठीक है, हाँ आठ, तो दो चौके आठ, दो तिया छः, यानी कि इधर तीन घंटे चला है, इधर चार घंटे चला है वो, ठीक है। तो आपसे पूछा क्या है, पैदल चली गई दूरी, ये पैदल है तो पैदल जो भी होगा वो तीन का मल्टीपल होगा। अब तीन का मल्टीपल ये ऑप्शन नहीं है, ये भी नहीं है, ये हो सकता है। तो फिर आप देख लेना कि ये इसकी स्पीड पैदल में कितनी थी, दो किलोमीटर, तो दो की स्पीड से तीन घंटे चला है तो तीन दूनी छः किलोमीटर, यही आंसर आएगा, है ना। तो ये दूसरा तरीका है, अब इतना आना चाहिए भाई, ठीक है, वरना मैंने बेसिक बता दिया है उसका ऑप्शन से कर सकते हो वैसे भी। Distance निकालने के कुछ दो रिजल्ट्स हैं, याद रखिएगा। अगर Distance कांस्टेंट हो और Distance निकालनी हो तो दो प्रकार से Distance निकाली जाती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Distance निकालने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका क्या है समझना, Distance निकालने के दो तरीके होते हैं। पहला, Distance बराबर होता है पहली चाल, ये जाने की चाल है, इंटू ये आने की चाल है, है ना, है ना, बटे में चालों का अंतर इंटू यहाँ लिखते हैं समयांतर, है ना। एक और फॉर्मूला होता है, सेम टू सेम होता है फॉर्मूला, ठीक है, याद रखना इसी तरह का। ये भी Distance बराबर होता है, पर यहाँ बीच में प्लस आ जाता है और यहाँ समयांतर की जगह कुल समय आ जाता है, ठीक है ना।
याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट। ये कब लगेंगे तो मैं बता देता हूँ। देखो, जब भी कोई बंदा एक शहर से दूसरे शहर जाना चाह रहा है, एक्स की चाल से चलेगा एक बंदा, दूसरा बंदा वाई की चाल से चलेगा। ये दूरी डी किलोमीटर है, तो हो सकता है ये दस घंटे में पहुंच जाए, इसको बारह घंटे लग जाए। भाई डी दूरी जाना है ना उनको, डिस्टेंस कांस्टेंट है, फिक्स है, तो ये एक्स की चाल से डी दूर जाने में दस घंटे लगा दे, ये बारह घंटे लगा दे। तो जब समय बराबर नहीं लगेगा और समय अलग अलग लग रहा है, समय में अंतर दे रखा है, तो ये वाला फॉर्मूला लगा देना। लेकिन अगर कभी ऐसा लिखा हो कि कोई बंदा यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, ए से बी तक, ए से बी तक गया है ना, ए से बी तक तो गया है एक्स की स्पीड से, और ये वापस भी आ जाए वाई की स्पीड से, तो ये बोल दे कि जाने में और आने में कुल पाँच घंटे लगे। तो जब कुल दे रखा हो तो कुल समय वाला फॉर्मूला लगा देना, जब टोटल टाइम दे रखा हो तो टोटल फॉर डिस्टेंस वाला फॉर्मूला लगा देना। और जब समयांतर दे रखा हो, समयांतर कि इसको जाने में पाँच घंटे, इसको जाने में दस घंटे लगे, या ये पाँच घंटे पहले पहुंच गया, ये दस घंटे पहले पहुंचेगा, तो समय में अंतर दे रखा हो तो ये वाला रिजल्ट है, टोटल समय दे रखा हो तो ये वाला रिजल्ट है। और ध्यान रखना ये एक्स और वाई क्या है, तो एक्स और वाई क्रमशः उन दोनों की स्पीड है, दोनों केस की, कि पहली कंडीशन में आप किस गति से चले थे, दूसरी कंडीशन में आप किस गति से चले थे, ये दोनों स्पीड है। पहला सवाल है हमारे सामने, राम अपने घर से ऑफिस जाता है आठ की स्पीड से और दो की स्पीड से वापस आता है। गया आठ से है, आया दो से ही है, तो जाने और आने में उसे टोटल चार घंटे लगे। देखो जाने और आने में दोनों का वक्त दे रखा है, जाने का और आने का दोनों का वक्त चार घंटे लगे, यानी कि टोटल टाइम दे रखा है, तो फॉर्मूला भी टोटल टाइम वाला लगेगा। तो डिस्टेंस निकालना है दोनों शहर के बीच की दूरी, घर से ऑफिस की, तो वो क्या आएगा, जाने की स्पीड इंटू आने की स्पीड बटे, क्योंकि टोटल टाइम दे रखा है तो टोटल स्पीड का योग एक्स प्लस वाई का योग into total time, total time. तो बताओ जाने की स्पीड आठ, आने की स्पीड दो, दोनों स्पीड का योग दस, टोटल टाइम चार घंटे। इसको सॉल्व करिए, आठ दूनी सोलह चौके चौंसठ बटे दस, यानी कि सिक्स पॉइंट फोर किलोमीटर। ये तो सवाल बस ये इतना सा है, है ना, अगर ये रिजल्ट याद है तो ठीक है। एक व्यक्ति स्थान से दूसरे स्थान तक साठ की स्पीड से जाता है और वापसी में पचहत्तर की स्पीड से आता है, कुल समय लिया गया है छः घंटे का, कुल दूरी बताओ। ये डिस्टेंस वाले फॉर्मूले का होमवर्क दे रहा हूँ, फॉर्मूला कौन सा लगेगा, क्या आंसर होना चाहिए, ये आप कमेंट करोगे, है ना, मैंने समझा दिया डिटेल में, तो इसका आंसर कमेंट करना। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप है ये चोर पुलिस वाला, बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है अभी अभी, मतलब SSC में जितने सवाल मैंने करवाए हैं उसमें मेरे को हर एक दो शिफ्ट में चोर पुलिस का सवाल दिखा ही दिखा है दो हज़ार चौबीस में। तो ये पैटर्न धीरे धीरे बाकी एग्जाम्स में कॉपी होने लगेंगे अब, तो आप इसको ढंग से समझ लेना, है ना, जितने सवाल आए हैं सारे करा रहा हूँ।
देखो एक पुलिस है, एक चोर को 100 मीटर दूरी से देखता है। फुल है बैटरी भैया, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से होगी क्लास। देखो एक पुलिस है, एक चोर को 100 मीटर दूरी पे देखता है। अब ढंग से समझना आप, है ना, ये <clears throat> चोर पुलिस के बीच की दूरी है, है ना। मान लेता हूँ यहाँ पर पुलिस है, पी फॉर पुलिस है, और यहाँ पे चोर है, चोर यानी कि टी है। देखो चोर को बोला जाता है थीफ, है ना। स्पेलिंग पे मत जाना, मेरी स्पेलिंग बिल्कुल गरीब है, शायद ये स्पेलिंग है थीफ। थीफ यानी कि चोर होता है, है ना। पुलिस, है ना, फ्रांस में बोलते हैं पुलिसिया, तो ये पुलिस है। तो मैं जनरली चोर को टी से डिनोट करूंगा क्योंकि इंग्लिश में थीफ बोलते हैं, तो कहीं टी लिख दूं यानी कि थीफ यानी कि चोर की बात हो रही है, पी लिख दूं यानी कि पुलिस, है ना, याद रखिएगा। तो पी फॉर पुलिस है, टी फॉर थीफ यानी कि चोर है। पुलिस वाले ने देखा कि चोर उससे 100 मीटर दूरी पे खड़ा है, यानी कि यहां से यहां तक चोर जो है वो 100 मीटर आगे खड़ा है उससे, है ना। जब वो चोर के पीछे भागने लगा तो चोर भी भागने लगता है। यदि चोर की गति 8 है, ये जो थीफ है ये 8 की गति से आगे भाग रहा है। अब मैं सर्कल लगा रहा हूँ यानी कि उसकी स्पीड आ गई है, है ना, और पुलिस 10 की स्पीड से भाग रहा है जो कि उसके पीछे पीछे भागेगा ऐसे। तो समान दिशा में जा रहे हैं, पहले ही स्लाइड में बताया था, समान दिशा में चालें घटती हैं, विपरीत दिशा में चालें जुड़ती हैं, रिलेटिव स्पीड बोलते हैं इसको, है ना। तो चोर को पकड़े जाने से पहले कितनी दूरी तक भागा होगा चोर, बताओ। तो देखो दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 100 है। अब ये भी भागेगा तो ये इसका पीछा करेगा, क्योंकि इसकी स्पीड ज़्यादा है तो ये हर बार हर घंटे दो दो किलोमीटर इससे ज़्यादा ट्रेवल करेगा, तो हर घंटे दो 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 करते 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 कहीं ना कहीं जाके पकड़ लेगा। क्योंकि स्पीड अगर बराबर होती तो ये ज़िंदगी भर नहीं पकड़ पाता, ये भी आठ से भागता ये भी आठ से, लेकिन इसकी स्पीड ज़्यादा है तो अगर ये एक घंटे में आठ किलोमीटर जाएगा, मान लो यहाँ से यहाँ तक आठ किलोमीटर गया, तो ये बंदा यहाँ से यहाँ तक दस किलोमीटर आ जाएगा, है ना। फिर ये अगले एक घंटे में आठ किलोमीटर जाएगा, तो फिर ये एक घंटे में दस किलोमीटर यहाँ आ जाएगा, है ना। फिर ये अगले घंटे में आठ किलोमीटर जाएगा, तो अब ये दस किलोमीटर यहाँ आ जाएगा, और कुछ देर में बाद जाके पकड़ लेगा इसको। क्यों? क्योंकि इसकी गति मात्र आठ है और इसकी गति दस है, है ना। तो ये डेफिनेटली किसी कभी ना कभी तो पकड़ ही लेगा इसको। तो कितनी देर में पकड़ेगा, वो पकड़ने में लगा समय निकाल रहा हूं मैं। तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल। दूरी कितनी है उन दोनों के बीच की, सौ मीटर, और दोनों समान दिशा में जा रहे हैं तो दस माइनस आठ, ये रिलेटिव स्पीड आ जाएगी दो किलोमीटर प्रति घंटे। ये मीटर में है, ये दो किलोमीटर प्रति घंटे में, इसको पाँच बाई अठारह से मल्टीप्लाई कर दो तो ये मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, ठीक है।
मीटर पर सेकंड्स में आप निकालोगे तो देखो पाँच दूनी दस से ये दस कटेगा और ये अट्ठारह चला जाएगा ऊपर, तो एक सौ अस्सी सेकेंड, या आप इसको तीन मिनट बोल लो या तीन मिनट बोल लो, तीन मिनट, एक सौ अस्सी सेकंड का मतलब तीन मिनट होता है, यानी कि चोर तीन मिनट में पकड़ा गया, पुलिस ने तीन मिनट में उसको पकड़ लिया, ठीक है। पकड़ने में लगा समय है ये, मतलब चोर को पकड़े जाने से पहले कितनी दूरी तक भागा, तो चोर इसका मतलब तीन मिनट में पकड़ा गया, तो चोर तीन ही मिनट भाग पाया। चूंकि चोर की स्पीड थी आठ किलोमीटर प्रति घंटे और वो तीन मिनट तक भाग पाया, तो तीन मिनट में है, घंटे में बदलने के लिए साठ का भाग दो, यानी कि चोर ने इतनी दूरी तय करी। तो distance travel by thief, distance travel by thief, T यानी कि थीफ कितना है, तो देखो आठ तिया चौबीस बटे साठ आ गया, ये आठ किलोमीटर है और ये वो आ गया आपका तीन मिनट है। आपको मीटर में चाहिए तो एक काम करो ना, ये किलोमीटर प्रति घंटे में आ गया आपका वैल्यू, ये आठ किलोमीटर है, ये तीन मिनट था, इसको डिवाइड किया तो साठ से, तो इसमें पाँच बाई अठारह का अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये वैल्यू मीटर पर सेकंड में आ जाएगी। तो मैंने कहा देखो एक काम करो, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, चार बार कटेगा, चार से आठ कटेगा दो बार, और दो बटे अट्ठारह यानी कि नौ आ गया। तो ये एक काम करो यार, इसको छोड़ो इसको, चलो एक बात बताओ, <coughs> चोर ने कितनी दूरी तय की, चोर ने इतनी दूरी तय की है ना, चोर आठ किलोमीटर जा रहा है एक घंटे में और वो तीन मिनट तक भागा है, तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए। भाई देखो तीन से कटेगा ये पंद्रह बार, तीन बटे पंद्रह किलोमीटर गया, तीन बटे पंद्रह किलोमीटर है ना, और एक किलोमीटर का तीन बटे पंद्रह भाग यानी कि हज़ार, एक किलोमीटर मतलब हज़ार मीटर होता है, है ना। आप इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखो पाँच, तीन से कटेगा पाँच बार पंद्रह, और पाँच से सौ कटेगा दो सौ बार, है ना, यानी कि ये दो सौ मीटर भाग चुका होगा। चोर को पकड़े जाने से पहले कितनी दूरी भागा होगा? एक मिनट में कुछ तो गड़बड़ कर रहा हूँ, माफ़ करना, मैंने शायद गलत पढ़ा है। पुलिस जब चोर को सौ मीटर दूरी पे देखता है, पुलिस ने सौ देखा, आठ की स्पीड से भागा, ये दस की स्पीड से भागा, दस सौ बटे दो इंटू पाँच बाई अट्ठारह, एक सौ अस्सी सेकेंड आ गया। ये मीटर में था, ये मीटर पर सेकेंड में आ गया। तीन मिनट में पकड़ लिया उसको, आठ की स्पीड से तीन मिनट में पकड़ा गया। तीन मिनट एक घंटे में बदलने के लिए साठ का भाग दिया, आठ से, अरे यार आठ से काटा ही गलत है मैंने, चार से पंद्रह बार काटा, चार से दो बार कटेगा, ये दो आएगा ना ऊपर, हाँ तो ये डबल आ जाएगा, है ना, ये डबल आ जाएगा, ये तीन ना होके ये छः बनेगा, तो ये वैल्यू दो सौ ना होके चार सौ बनेगी, है ना, चार सौ बनेगी ये। ऑप्शन नंबर बी आंसर आएगा, ठीक है मेरा। ये मैंने काटा गलत था, आठ से साठ नहीं कटता है, चार से कटेगा दो बार, चार से कटेगा पंद्रह बार, फिर आप सॉल्व करोगे ना इसको, ये तीन दूना छः बटे पंद्रह इंटू सौ आएगा, तो ये चार सौ बन जाएगा, ठीक है। यानी कि चोर चार सौ मीटर दूरी तक चला गया था पकड़े जाने से पहले। फिर से समझो, पुलिस एक चोर का पीछा कर रहा है जो उससे बारह सौ पचास मीटर आगे है। तो देखो एक बात बताओ, ये चोर ये पुलिस है, है ना, समझना। अब देखो ये पुलिस वाला है, ये थीफ है, चोर है, बारह सौ पचास मीटर आगे है इससे, है ना, ट्वेल्व फिफ्टी।
1250 मीटर आगे है भैया ये चोर पुलिस वाले से, दोनों 10 और 8 की स्पीड से जा रहे हैं। भाई सीधी बात है, चोर कम स्पीड से भागेगा, पुलिस ज़्यादा तेज भागेगा 10 की स्पीड से, उसका पीछा कर रहा है पुलिस वाला। पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी तक भागा है? सिमिलर क्वेश्चन है, चलो एक और करवा देता हूँ। इन दोनों की रिलेटिव स्पीड बनेगी 2, तो देखो 1250 किलोमीटर जाना है। अब देखो 1250 मीटर है, एक किलोमीटर में 1000 मीटर होता है, ये 1000 से कितना ज़्यादा है, 1000 से 250 ज़्यादा है, यानी कि एक दशमलव ढाई सौ किलोमीटर। ये वैल्यू ऑलरेडी मैंने किलोमीटर में बदल दी है, ठीक है। तो ये इतने किलोमीटर है, अरे 1250 मीटर को एक दशमलव पच्चीस, एक दशमलव दो सौ पचास किलोमीटर लिख सकते हैं। तो इतने किलोमीटर दूरी है ये एक दूसरे के बीच की अभी, और ये इन दोनों की रिलेटिव स्पीड कितनी आ गई, 2 किलोमीटर प्रति घंटे। ये भी किलोमीटर में है, ये भी किलोमीटर में है, ये किलोमीटर में है, ये किलोमीटर प्रति घंटे में है। जब 2 से भाग दे दूंगा तो इतने घंटे में चोर पकड़ा जाएगा। तो ये हमारा समय निकल गया है कि चोर ने इतनी देर में पकड़ लिया उसको, ठीक है। अब मुझे बताओ चोर ने कितनी दूरी भागी, तो भाई चोर 8 की स्पीड से इतने घंटे भागा, तो चोर 8 की स्पीड से है ना इतने घंटे, तो चोर 8 की स्पीड से कितने घंटे भागा, 1.25 डिवाइड बाय 2, इतने घंटे भागा। तो चोर के द्वारा ट्रेवल किया गया डिस्टेंस, तो डिस्टेंस ट्रेवल बाय थीफ बराबर इतना आएगा। तो देखो 2 से 8 कटेगा 4 बार, 4 एकम 4 और 25 चौके 100, एक वो आ गया, 4 और 1 5, यानी कि 5 किलोमीटर डिस्टेंस आ गया आपका। 5 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया होगा चोर ने पकड़े जाने से पहले, ठीक है। ये बताओ 7 की गति से भाग रहे एक चोर का पीछा एक पुलिस करता है जिसकी गति 12 है। तो मुझे एक बात बताओ, ये थीफ है, ये पुलिस है, पुलिस उसका पीछा कर रही है जो 280 मीटर आगे है, तो देखो 280 मीटर आगे है उससे, ये 7 की स्पीड से भाग रहा है, पुलिस 12 की स्पीड से पीछा करेगी उसका, है ना। पुलिस को चोर पक, पकड़ने में कितना वक्त लगेगा, हमें खाली टाइम निकालना है कि इस चोर को पकड़ने में वक्त कितना लगेगा। तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल। इन दोनों के बीच की दूरी 280 मीटर है और समय कितना लगेगा, तो 12 माइनस 7 यानी कि रिलेटिव स्पीड 5 किलोमीटर प्रति घंटे आ गई। ये मीटर में है, ये किलोमीटर प्रति घंटे में है, तो इंटू पाँच बाई अठारह का मल्टीप्लाई, पाँच बाई अठारह, अठारह ऊपर चला जाएगा। बस इसको सॉल्व कर लो, यही आंसर है आपका, है ना। अब देखो आप गौर से देखो तो ये मीटर में था, ये मीटर प्रति सेकंड में आ गया है और मुझे ये वैल्यू चाहिए मिनट में। तो अगर ये वैल्यू सेकंड में आ गई तो मुझे इसमें 60 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना, 60 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इंटू सिक्सटी कर लीजिए तो ये वैल्यू आपकी इकाई में आ जाएगी, उसमें आ जाएगी आपकी आ, ये पाँच, ये इतना सेकंड्स है ना, मीटर प्रति सेकंड, ये सेकंड है ना, इसको मिनट में बदलना है तो डिवाइड इंटू सिक्सटी नीचे होगा ये, है ना, ठीक है। इसको सॉल्व करो, देखो कितनी बार कटेगा, जीरो से जीरो कट दो, छः से अठारह कटेगा तीन बार, अट्ठाईस या चौरासी आ गया, एट्टी फोर डिवाइड बाई पच्चीस आ गया, इतने मिनट आ गए है ना। तो पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर और दस पिचासी, यानी कि नौ बचा, नब्बे आ गया, है ना। पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर दस पिचासी, दस पंचानवे, पंद्रह आ गया बटे पच्चीस, तीन सही पंद्रह बटे पच्चीस आ गया, तीन सही पंद्रह बटे पच्चीस, यानी कि पाँच से काट दे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस, तीन सही तीन बटे पाँच मिनट, तीन सही तीन बटे पाँच मिनट या तीन सही पंद्रह बटे पच्चीस मिनट है। क्या गड़बड़ है, एक मिनट, पच्चीस तिया पचहत्तर, दस पिचासी, यानी अच्छा डायरेक्ट तो आंसर है यार, तीन सही नौ बटा पच्चीस आंसर आएगा, हैं पता नहीं क्या कर दिया, तीन सही नौ बटा पच्चीस मिनट है ये, तो ये वैल्यू मिनट में आ जाएगी, ठीक है। चोर तीन बजे एक वैन चुराता है, सत्तावन की स्पीड से भागता है, चार बजे चोर को चोर का पता चलता है, मालिक छिहत्तर की स्पीड से उस वैन का पीछा करता है। देखो एक बात बताओ, मान लेता हूँ चोर यहाँ पे है, ये थिफ है, है ना, ये पुलिस वाला यहाँ पे है। चोर तीन बजे वैन चुराता है, भागता है, ये तीन बजे चोरी हो गई है ना, तीन बजे चोरी हो गई है, तीन बजे, ये तीन बजे चोरी हुई है और चोर भागा है उधर, ठीक है, सत्तावन की स्पीड से, तो सत्तावन की स्पीड से उधर भागा है। चोर को पता चला है चार बजे, है ना, पुलिस वाले को पता चला है चार बजे, तो ये चार बजे पता चला पुलिस वाले को, और पुलिस उसका पीछा करेगी चार बजे, मतलब वो एक घंटे तक भागता रहा। तो इसका मतलब ये हुआ, ध्यान से समझना, इसका मतलब ये हुआ कि वो यहाँ से यहाँ तक चार बजे तक भागता रहा, तो ये यहाँ से यहाँ तक, ये जो थीफ है ये एक घंटे में कितना दूर आ गया, ये सत्तावन की स्पीड से सत्तावन किलोमीटर आगे आ गया, सत्तावन किलोमीटर, है ना। और जब चोर चार बजे यहाँ पहुँचा तो उसे पता चला कि चोरी हो गई है, तो चार बजे तक ये यहाँ भाग चुका था चोर, यहाँ पुलिस यहाँ पे है अब, तो पुलिस उसका पीछा करेगी यहाँ से, कितनी स्पीड से, छिहत्तर से, ठीक है। तो मुझे बताओ ये सत्तावन की स्पीड से भागेगा या छिहत्तर की स्पीड से पीछा करेगा? और अब थीफ यहाँ आ चुका है आपका, जो कि सत्तावन की स्पीड से अब आगे भागेगा। समझ में आ रहा है आपके? बहुत बेसिक सवाल है। देखो आपके घर में चोरी तीन बजे हुई, आपने पुलिस को सूचना दी, पुलिस आई तब तक चार बज चुकी थी। समझ में आई? पुलिस को जैसे ही तीन बजे आपके घर में चोरी हुई, है ना, तीन बजे आपके घर में चोरी हुई, तीन बजे चोरी हुई, यहाँ तीन बजे चोरी हुई, पुलिस को सूचना दी तो पुलिस आई चार बजे तक।
है ना, ठीक है। तो यहाँ पर चो, चोर चार बजे तक यहाँ पहुँच चुका होगा। अब चोर ये घर है आपका, यहाँ पुलिस वाला खड़ा है चार बजे यहाँ, और चोर आ चुका है यहाँ पे चार बजे तक। चोर यहाँ से भागना शुरू करेगा, पुलिस यहाँ से पीछा करना शुरू करेगी। भाई थीफ यहाँ पे है, पुलिस यहाँ पे है। अब समझ में आ गया, एक घंटे में चोर ने यहाँ से यहाँ तक दूरी ट्रेवल कर ली थी, तो एक घंटे में चोर कितना चला गया था, सत्तावन किलोमीटर। तो सत्तावन किलोमीटर आगे था चाहिए चोर भैया। अब ये छिहत्तर की स्पीड से भागेगा और वो सत्तावन की स्पीड से भागना शुरू करेगा। दोनों के बीच की दूरी अभी फिलहाल कितनी है, सत्तावन है। समझ में आ गया। चलो देखो दोनों के रिलेटिव स्पीड कितनी आ गई, फिफ्टी सेवन। तो जब पुलिस वाला चोर का पीछा करेगा तो दोनों की चालें घटेगी, तो सेवेंटी सिक्स माइनस फिफ्टी सेवन कितना आएगा, तो ये आएगा उन्नीस या सत्तावन, उन्नीस चौके छिहत्तर, उन्नीस की स्पीड से भागेंगे। इसका मतलब तीन घंटे में पकड़ लेगा वो उसको। तो चार बजे के बाद तीन घंटे लगेंगे, सात बजे वो पकड़ लेगा उसको, सात बजे आपका आंसर आ जाएगा। बेसिक सवाल एकदम है ना, ये समझाने में टाइम लगता है, बाकी बेसिक चीज़ें हैं यार, इतना कुछ है नहीं, अच्छे विद्यार्थी को इतना कुछ नहीं समझाना पड़ता। पुलिस ने एक चोर को 500 मीटर दूरी पे देखा। अब एक बात बताओ, देखो ये पुलिस वाला है, है ना, ये थीफ है, चोर है यहाँ पे। इसने इसको 500 मीटर दूरी पे देखा, 500 मीटर दूर है ये, है ना। चोर भैया 500 मीटर दूर है। दोनों 12 और 13 की स्पीड से भाग रहे हैं। जो थीफ है वो 12 की स्पीड से भागेगा ऐसे, पुलिस जो है वो 13 की स्पीड से पीछा करेगी ऐसे। तो एक बात बताओ, 12 मिनट के बाद दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी? 12 मिनट बाद, मतलब दोनों 12 मिनट तक भागते रहे भागते रहे भागते रहे, तो उन दोनों के बीच की दूरी कितनी बचेगी? भाई दोनों ऑलरेडी 500 मीटर दूर है, दोनों 12 मिनट तक भागते रहे भागते रहे भागते रहे, तो कुछ दूरी कम हो जाएगी, तो बचेगी कितनी? वो बची हुई दूरी निकालना है। तो मैं ये निकाल लेता हूँ, बारह मिनट में चली गई दूरी कितनी है, तो ठीक है, ये दोनों की रिलेटिव स्पीड कितनी आ गई, एक किलोमीटर प्रति घंटे, है ना। ये एक किलोमीटर प्रति घंटे है इंटू इस एक किलोमीटर को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बाई अठारह का मल्टीप्लाई कर दो, है ना। ये Distance निकाल रहा हूँ, Distance. तो दूरी दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय। तो ये चाल आ गई एक, एक कहाँ से आई, तेरह माइनस बारह, समान दिशा में चालें घट जाएगी, तो तेरह में से बारह गया तो एक आ गया। एक किलोमीटर प्रति घंटे मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बाई अट्ठारह का मल्टीप्लाई किया, तो ये वैल्यू आ गई मीटर प्रति सेकंड्स में, ये वैल्यू मीटर पर सेकंड्स में आ जाएगी, ठीक है। अब एक बात बताओ, इसको मिनट में बदलने के लिए साठ का गुणा करो, तो ये एक मिनट में इतना, भाई एक सेकंड में इसके द्वारा चली गई दूरी ये आ गई थी, तो साठ का गुणा करते ही एक मिनट में चली गई दूरी इतनी आ गई, और बारह मिनट में चली गई दूरी कितनी आ गई, इतनी आ गई, तो इंटू बारह कर दिया, है ना। तो बस बारह मिनट में चली गई दूरी निकाल लो आप। तो देखो छः एकम छः, छः तिया अठारह और तीन चौके बारह, तो दस चौके चालीस, चालीस पंजे दो सौ, यानी कि दो सौ मीटर चल चुके हैं ये। तो दो सौ मीटर चल चुके हैं अगर यहाँ से यहाँ तक। एक बात बताओ, तो बची दूरी कितनी है यहाँ से यहाँ तक की, ये बची दूरी है 300 मीटर की। तो उन दोनों के बीच की दूरी अब कितनी बचेगी, 300 मीटर। दोनों के द्वारा चली गई दूरी कितनी है तो 200, बची हुई दूरी कितनी है तो 300। तो ये वही पूछ रहा है कि 12 मिनट के बाद दोनों के बीच की दूरी कितनी है। तो 12 मिनट में पुलिस वाला यहाँ आ जाएगा, चोर यहाँ आ जाएगा, दोनों के बीच की दूरी 300 बचेगी, वो बची हुई दूरी है ये 300, ठीक है। पुलिस ने 300 मीटर की दूरी पे एक चोर को देखा, सेम सवाल है, है ना। यहाँ ये बोल रहा है तीन मिनट के बाद उनके बीच की दूरी कितनी होगी, तो डायग्राम वायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, तीन मिनट में उनके द्वारा चली गई दूरी निकालना है, तो वो घटा देंगे टोटल 300 में से। तो मैंने कहा देखो आठ और नौ, रिलेटिव स्पीड कितनी आ गई, एक किलोमीटर प्रति घंटे उन दोनों की, है ना, एक किलोमीटर प्रति घंटे जा रहे हैं वो। इसको मैंने पाँच बाई अठारह से मल्टीप्लाई किया तो ये तो मीटर पर सेकंड में आ गई, यानी कि एक सेकंड में चली गई दूरी इतनी आ गई। इंटू साठ किया तो एक मिनट में चली गई दूरी आ गई, तो तीन मिनट में चली गई दूरी करना है तो तीन का मल्टीप्लाई कर दो। देखो तीन से अठारह कटेगा छः बार, तीन छंग अठारह, छः से साठ कटेगा दस बार, यानी कि फिफ्टी मीटर, मतलब ये पचास मीटर चल चुके हैं। तो एक बात बताओ, यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी अगर इन्होंने फिफ्टी मीटर ट्रेवल कर ली, फिफ्टी मीटर ट्रेवल कर ली तो बची कितनी भाई, टोटल दूरी कितनी थी यहाँ से यहाँ तक, थ्री हंड्रेड मीटर की थी, ये थ्री हंड्रेड मीटर थी, उसमें से पचास चल लिए हैं तो ढाई सौ मीटर दूरी और बची इनके बीच की, तो ढाई सौ मीटर दूरी इनके बीच की और बची है, two fifty metre, option number B answer आएगा आपका, है ना। ये बताओ, एक लुटेरा पाँच बजे एक आदमी का बैग चुरा के दस की स्पीड से दौड़ना शुरू करता है। देखो पाँच बजे चोरी करके दस की स्पीड से भागा है, पुलिस वाले को पाँच बारह पे लुटेरे के बारे में सूचना दी जाती है, यानी कि पाँच बज के बारह मिनट पे पता चल जाता है पुलिस वाले को। पाँच बजे चोरी हुई है, पाँच बारह पे पता चल गया, यानी कि बारह मिनट के बाद तुरंत पुलिस वाला पीछे लग जाता है उसके, यानी कि पाँच बारह पे पता चला पुलिस को, चोरी पाँच बजे ही हो गई, मतलब बारह मिनट तक पुलिस को पता नहीं चला, तो बारह मिनट तक चोर भागता रहा। तो चोर ने बारह मिनट में कितनी दूरी तय कर ली, तो डिस्टेंस ट्रेवल बाय थीफ, तो देखो डिस्टेंस डिस्टेंस थीफ के द्वारा कितनी ट्रेवल की गई, बस ये बताओ। तो देखो आठ सॉरी दस की स्पीड से भागा वो, दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कितने मिनट भागा वो, बारह मिनट। तो ये बारह मिनट में है, इसको घंटे में बदलने के लिए साठ से डिवाइड कर दो, तो बारह पंजे साठ, पाँच दूनी दस, यानी कि दो दो किलोमीटर वो भाग चुका है, है ना भैया, ठीक है ना, दो किलोमीटर भाग चुका है। यानी कि मैं अब अगर इसको ग्राफ पे बनाऊं तो ऐसे समझना कि दो किलोमीटर दूरी है इन दोनों के बीच की, है ना। ये पुलिस वाला सॉरी थीफ यहाँ पर है, ये पुलिस वाला यहाँ पर है, ठीक है। और चोर भाग रहा है दस की स्पीड से, पुलिस उसका पीछा करेगी अब पंद्रह की स्पीड से, है ना। दो किलोमीटर उनके बीच की दूरी है। तो किस समय पुलिस वाला उस लुटेरे को पकड़ लेगा, तो बताओ ये दो किलोमीटर दूरी दोनों को ट्रेवल करना है, रिलेटिव स्पीड कितनी है इन दोनों की, पाँच, दो बटे पाँच घंटे में पकड़ लेगा, दो बटे पाँच घंटे में। इसको मिनट में बदलना है तो इंटू सिक्सटी कर लो, तो ये देखो ये इतनी देर में पकड़ लेगा।
पाँच से साठ कटेगा बारह बार, बारह दूना चौबीस, यानी कि चौबीस मिनट में पकड़ लेगा उसको। तो देखो पुलिस को कितनी बजे पता चला था, पाँच बारह पे। अगर पुलिस को पाँच बारह पे पता चला था, उसके बाद उसने चौबीस मिनट में पकड़ लिया उसको, तो चौबीस मिनट में पकड़ लिया तो ये कितना आ गया, पाँच बारह में चौबीस मिनट और जोड़ो तो बारह चौबीस छत्तीस आ गया, यानी कि पाँच छत्तीस पे उसने उसको पकड़ लिया है। ऑप्शन नंबर तीसरा आंसर आ जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर सी वाला। बोलो, बहुत बेसिक सवाल है, ठीक है। ये बताइए, पुलिस थाना, एक पुलिस थाना, एक बैंक और चोर के लिए एक सेफ हाउस एक सीधी रेखा में है, जिसमें बैंक बीच में स्थित है। ध्यान से समझना, ठीक है, यहाँ पे सम, समझना ढंग से इसको। ये बोल रहा है कि एक पुलिस थाना, एक बैंक और एक चोर के लिए सेफ हाउस एक सीधी रेखा में है, एक ही रेखा में तीन स्पॉट हैं। ये मान लो पुलिस थाना है, पुलिस स्टेशन है ना, पुलिस थाना मान लो, और ये बोल रहा है कि जिसमें बैंक बीच में स्थित है, तो मान लो बैंक बीचों बीच है, तो ये बैंक आ गया यहाँ पे, है ना, और पुलिस जहाँ पे छुपना चाहता है वो safe house, S F, safe house, S H आएगा ना, सेफ हाउस है ना, ये यहाँ पे है। ये क्या बोल रहा है, पुलिस थाना और सेफ हाउस के बीच की दूरी, यानी कि पुलिस थाना और सेफ हाउस के बीच की दूरी, यानी कि जो टोटल डिस्टेंस है ये ये सेफ हाउस और बैंक, सेफ हाउस और बैंक के बीच की दूरी का चार गुना है, यानी कि ये जितनी भी दूरी है ना ये वाली, इसका चार गुना टोटल दूरी है। तो मैंने कहा अगर ये टोटल दूरी को मैं एक मान लूँ तो ये टोटल दूरी मेरी कितनी आ गई यहाँ से यहाँ तक, चार भाग आ गई। तो अगर चार भाग में से एक भाग ये है तो ये भाग कितना बचा, तीन भाग बचा, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं। नौ पंद्रह पे बैंक लूटने के बाद चोर भागा, तो यहाँ से चोर भागा है नौ पंद्रह पे, तो नौ बज के पंद्रह मिनट पे चोर भागा है बैंक से। अरे बैंक ही तो लूटेगा, है ना, बैंक लूटा है, चोर भागा है। पुलिस को तुरंत सूचना प्राप्त करता है और सोलह की स्पीड से चोर का पीछा करता है। अब देखो ध्यान देना, पुलिस थाना यहाँ है तो पुलिस यहाँ है, चोर यहाँ से भागेगा, तो चोर यहाँ से यहाँ तक भागेगा सेफ हाउस की तरफ, और पुलिस यहाँ से उसका पीछा करने लगेगी इस तरीके से, ठीक है। चलो ये बोल रहा है पुलिसकर्मी पंद्रह मिनट में चोर को सेफ हाउस के गेट पे पकड़ लेता है, यानी कि पुलिस वाले को यहाँ से यहाँ तक आने में पंद्रह मिनट लगे और सेफ हाउस में जैसे ही घुसने वाला था ये चोर, इस गेट पे पकड़ लिया उसको। तो पुलिस वाले ने यहाँ से यहाँ तक किस गति से चला, पुलिस वाला सोलह की गति से, सोलह की गति से उसने पीछा किया, और चोर किस गति से भागा था, I don't know, नहीं पता, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। तो मुझे बताओ सोलह की स्पीड से पुलिस वाले ने कितनी दूरी तय की। तो देखो distance travel by police, distance travel by police है ना, distance travel by police, police सोलह की गति से भाग रही है, और उस चोर को पकड़ लिया कितने मिनट में, 15 मिनट में। मतलब पुलिस ने यहाँ से यहाँ तक 15 मिनट में डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, तो 15 डिवाइड बाई 60, ये 15 मिनट है, घंटे में बदलने के लिए 60 का भाग दिया। तो आप एक बात बताओ, 15 से 60 कटेगा 4 बार, 4 से 16 कटेगा 4 बार, यानी कि टोटल डिस्टेंस 4 किलोमीटर आ गया। मतलब ये टोटल डिस्टेंस 4 किलोमीटर का था, तो ये 4 को किलोमीटर लिख सकता हूँ क्या मैं? तो ये 1 किलोमीटर आ गया, ये 3 किलोमीटर आ गया, है ना। तो फिर ये बोल रहा है बैंक और पुलिस के बीच की दूरी कितनी है, बैंक और पुलिस थाने के बीच की दूरी, बैंक और पुलिस थाने के बीच की दूरी आ गई 3 किलोमीटर की। यही हमारे सवाल का आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। महाबकवास महारद्दी क्वेश्चन। ये बताओ, एक पुलिस सीधी सड़क पर चोर का पीछा करती है, एक पुलिस वाला सीधी सड़क पर चोर का पीछा कर रही है, तो देखो ये सीधी सड़क आ गई स्ट्रेट, है ना, पुलिस उसका पीछा कर रही है, है ना, चोर का। मान लो ये यहाँ पे है थिफ और यहाँ पर है पुलिस। पुलिस 60 की गति से गाड़ी चलाएगा तो चोर 15 मिनट में पकड़ लेगा, यदि 45 की गति से गाड़ी चलाएगा तो चोर 0.5 घंटे यानी कि आधे घंटे में पकड़ा जाएगा। केवल 10 मिनट में चोर को पकड़ना है, पुलिस की गाड़ी की स्पीड क्या होनी चाहिए? क्या बात है। एक काम करो, ऐसे समझो कि पुलिस वाला 60 की गति से गाड़ी चलाएगा ना तो चोर को 15 मिनट में पकड़ लेगा। चोर की गति दे रखी है क्या? नहीं दे रखी है। एक काम करते हैं भाई, चोर की गति नहीं दे रखी है तो मैं चोर की गति को मान लेता हूं, अरे माना चोर की गति x किलोमीटर पर आवर है, है ना, पुलिस की तो 60 दे रखी है। तो मुझे एक बात बताओ, अब सीधी बात है, हम भी जानते हैं कि भाई चोर यहाँ पे चोरी कर रहा है और पुलिस वाला मान लो यहाँ है, तो चोर उल्टा पुलिस वाले की तरफ तो भागेगा नहीं, मरना ही होगा जो भागेगा। चोर किस दिशा में भागेगा? हमेशा विपरीत उसकी समान दिशा में भागेगा। भाई जिधर से पुलिस आ रही है उस साइड चोर तो आना नहीं है, उसको उल्टा ही दौड़ना है बिल्कुल वो, यानी कि जिधर पुलिस भागेगी चोर भागेगा उधर ही पुलिस भागेगी। तो रिलेटिव स्पीड हमेशा समान होगी यहाँ पे, है ना। चोर पुलिस का सवाल कोई भी पढ़ रहे हो, हमेशा समान दिशा में भागेंगे जब तक कि अलग से ना बोला जाए तब तक। तो मुझे बताओ, अगर चोर की स्पीड 60 है तो पुलिस की स्पीड एक्स आ गई, तो 60 में से एक्स घटाएंगे, रिलेटिव स्पीड हमेशा घटेगी। तो 60 माइनस एक्स की स्पीड से अगर वो कितने घंटे चले, 15 मिनट, तो अगर 15 मिनट चले ना तो पकड़ लेंगे उसको वो। 15 मिनट है घंटे में बदलने के लिए 60 का भाग दे दो, ये वो दूरी है जो उस चोर को पकड़ने में पुलिस ट्रेवल करेगी। लेकिन एक और कंडीशन दे रखी है कि अगर पुलिस वाला 45 की स्पीड से चले, यानी कि स्पीड कम कर दे, तो आधे घंटे में पकड़ेगा उसको। तो मुझे बताओ, अब पुलिस वाला 45 की स्पीड से जा रहा है, चोर तो एक्स की ही स्पीड से जा रहा है, तो अगर इसी स्पीड से चलते रहे ना दोनों रिलेटिव स्पीड से, तो आधे घंटे यानी कि तीस मिनट में पकड़ लेगा वो, है ना। तो ये ये भी केस है, ये भी केस है, दोनों दूरियां हैं, है ना। चलो सॉल्व कर लो, साठ से साठ कटेगा, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, ठीक है। देखो अब आप एक बात बताओ, एक में साठ का मल्टीप्लाई साठ एकम साठ, पैंतालीस दूना नब्बे है, तो नब्बे में से ये साठ जाएगा तो तीस बचेगा, बराबर। ये देखो ये माइनस का एक्स है, ये प्लस का दो, सॉरी माइनस का दो एक्स है, माइनस का दो एक्स इधर आएगा तो प्लस का दो एक्स, दो एक्स में से एक एक्स गया तो एक्स बराबर तीस, यानी कि आपकी चोर की स्पीड कितनी आ गई, तीस किलोमीटर प्रति घंटे। तो ये चोर की स्पीड आ गई thirty kilometre per hour, thirty kilometre per hour. ये आपकी चोर की स्पीड है जो मैंने एक्स मानी थी उसकी वैल्यू आ चुकी है, है ना। अब ये बोल रहा है कि इस चोर को जो तीस की स्पीड से भाग रहा है उसको दस मिनट में पकड़ना है, तो पुलिस वाले को किस गति से गाड़ी चलानी पड़ेगी, ठीक है। तो ठीक है, अब पुलिस अब अब देखो पुलिस वाले की बात हो रही है, तो अब अब पुलिस की गति मैं मान लेता हूँ वाई। ये देखो लिखने की चीज़ इसलिए है क्योंकि तुम नमूने हो, है ना। पुलिस की गति मान लेता हूँ मैं, अब वाई मान लेता हूँ मैं, तो पुलिस की गति मैंने क्या मान ली, वाई किलोमीटर पर आवर, है ना। अब पुलिस वाई की गति से और चोर तीस की गति से भागेंगे और दस मिनट में पकड़ लेगा पुलिस वाला उसको। तो देखो पुलिस की गति वाई है ना, और चोर की गति तीस। भाई पुलिस में से ही हमेशा चोर की गति घटेगी क्योंकि पुलिस वाला हमेशा तेज चलेगा। अगर पुलिस वाला तेज नहीं चला ना चोर से तो जिंदगी में ना पकड़ पाएगा उसको। तो पुलिस वाले की गति हमेशा ज़्यादा होगी, उसी में से चोर की गति घटाएंगे। तो पुलिस की गति माइनस चोर की गति, अगर ये इस गति से चल रहे हैं कितने मिनट तक, दस मिनट तक, दस मिनट तक, है ना, तभी जाके उसको वो पकड़ेगा, है ना। एक काम करें अपन, पहले तो मैं एक काम कर सकता हूँ कि मैं भाई Distance तो निकाल लूँ मैं, कम से कम Distance कितना है, Distance कितना है उन दोनों के बीच का। ये भी Distance है, ये भी Distance है, ये तीस कहीं भी रख दो, यहाँ रख दो, यहाँ रख दो, कहीं से भी निकाल लो। तो ये मैं यहाँ रख देता हूँ, तो साठ माइनस तीस यानी कि तीस इंटू पंद्रह बाई साठ, तो पंद्रह बाई साठ, तो तीस से साठ कटेगा, तीस से साठ कटेगा दो बार, दो से पंद्रह कटेगा साढ़े सात, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर उन दोनों के बीच की दूरी है, है ना। तो इन दोनों के बीच की दूरी कितनी आ गई, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर, ठीक है।
ये कुल Distance निकाल ली। अब पुलिस की गति मैंने y consider कर ली है, ठीक है। पुलिस की गति अगर मैं y मान लूँगा तो अब आपको ये इतना जाना है, है ना, कि भाई पुलिस की गति में से ये चोर की गति 30 है वो घटा दूंगा, तो अगर ये 10 मिनट तक चले, 10 मिनट है तो इन डिवाइड बाई 60 कर लो, ये इतने घंटे तक चलेंगे, है ना। 10 मिनट है, घंटे में बदलने के लिए 60 का भाग दिया, तो अगर ये इस गति से 10 मिनट चले, यानी कि 10 इस गति से इतने घंटे चले, तो साढ़े सात किलोमीटर की टोटल दूरी ट्रेवल कर लेंगे। ये टोटल दूरी है दस किलो, साढ़े सात किलोमीटर हमारी, ठीक है, साढ़े सात किलोमीटर ये हमारी टोटल Distance आ गई। बस सॉल्व करो, देखो जीरो जीरो कटेगा, छः का मल्टीप्लाई करो तो साढ़े सात में छः का गुणा करोगे कितना आ गया, पंद्रह इंटू तीन पैंतालीस आ गया, तीस जाके जुड़ जाएगा, तो y बराबर पैंतालीस प्लस तीस यानी कि पिचहत्तर आंसर होना चाहिए इसका, सेवेंटी फाइव, ये आंसर हो जाएगा सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर। तो अब आपकी जो पुलिस वाला है उसकी गति सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए ताकि वो दस मिनट में उसको पकड़ ले, ठीक है। ये बताओ, एक चोर एक वस्तु चुराता है और साढ़े तेरह की गति से भाग जाता है, ठीक है। मैंने कहा ये मान लेता हूँ मैं कोई Distance है डी, है ना। कितना वक्त हो गया है, एक घंटा बीस मिनट हो गया है। क्या बात है जी, क्या बात है। एक बात बताओ, ये यहाँ पर चोर है आपका, ये पुलिस है, है ना। साढ़े तेरह की गति से चोर भाग जाता है और आठ मिनट बाद एक पुलिस अपराध स्थल पे पहुंचता है। मान लो पहले चोर यहाँ था, चोर ने चोरी करी, आठ मिनट के बाद पता चला पुलिस वाले को, तो पुलिस वाला आठ मिनट में यहाँ आ गया। अब ये थीफ यहाँ आ चुका है, है ना, और ये यहाँ पुलिस वाला है। अब पुलिस वाला अपराध स्थल पे पहुंचने में आठ मिनट लगाता है, है ना। तब तक ये पुलिस, ये जो थीफ है ये आठ मिनट में कितनी दूरी ट्रेवल कर लेगा, इतनी, है ना, ठीक है। तो चोर साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट तक भागा, तो distance travel by thief, distance travel by thief कितनी है, साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट भागा, आठ मिनट है, डिवाइड बाय सिक्सटी कर लो, घंटे में बदल दिया। अब बताओ ये पॉइंट हटेगा तो ये जीरो लगेगा, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस, पंद्रह चौके साठ, चालीस बार, और आठ से चालीस कटेगा पाँच बार, पाँच का भाग दे दो, पाँच से नौ, अठारह पंजे नब्बे, वन पॉइंट एट किलोमीटर आ गया है, है ना। वन पॉइंट एट किलोमीटर यानी कि अट्ठारह सौ मीटर बोल लो, कैसे भी बोल लो, एक दशमलव आठ किलोमीटर बोल लो या अठारह सौ मीटर बोल लो, मीटर में है अठारह सौ मीटर लिख लो, चलो अठारह सौ मीटर है, है ना। वन पॉइंट एट या या अठारह सौ मीटर, एक ही तो बात है, है ना। <clears throat> चलो ठीक है, मतलब पुलिस वाला जब पता चला पुलिस वाले को तब तक ये आठ मिनट तक भाग चुका था। तो जैसे ही पुलिस वाला यहाँ पहुंचा पता चला चोर तो आठ मिनट पहले ही भाग गया, मतलब चोर आठ मिनट में अट्ठारह सौ मीटर आगे पहुंच गया है। अब पुलिस यहाँ है, चोर यहाँ है। अब चोर आगे भागना शुरू करेगा, अब पुलिस उसका पीछा करेगी। क्लियर है? ठीक है, ये बोल रहा है पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने के 28 मिनट बाद भी दोनों के बीच की दूरी इतनी है। इसका मतलब ये हुआ, ध्यान से समझना, कि भैया इस पुलिस वाले ने इसको पकड़ने की कोशिश भी कर ली और ये 28 मिनट तक भागे हैं, तो ये भी 28 मिनट भागा, ये भी 28 मिनट भागा। तो मान लो ये थीफ है वो यहाँ आ गया, सपोज करो थीफ यहाँ आ गया और पुलिस वाला सपोज करो यहाँ पे आ गया, फिर भी इन दोनों के बीच की दूरी कितनी बची पता है? 28 मिनट में। भाई थीफ जो है वो यहाँ से यहाँ तक आ गया और पुलिस वाला यहाँ से यहाँ तक आ गया, है ना। फिर भी इन दोनों के बीच की दूरी अभी भी जो है ना ये 540 मीटर की है, 540 मीटर की है। ठीक है, 540 मीटर की अभी भी दूरी है। तो अपराध स्थल से कितनी दूरी पे पुलिस वाला चोर को पकड़ेगा और पुलिस की चाल भी बतानी है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, है ना। पुलिसकर्मी द्वारा चोर का पीछा करने के 28 मिनट बाद भी एक काम करें अपन, एक काम कर सकते हैं अपन, क्या कर सकते हैं पता है कि 28 मिनट तक पुलिसकर्मी द्वारा चोर का पीछा करा, करा गया है। अच्छा, पुलिस की चाल नहीं दे रखी, वो अपने को निकालनी है। ठीक है, मैंने कहा एक काम करते हैं, 28 मिनट में ये कितनी दूरी चले हैं, आ, एक minute, distance travel by both 1800 metre, 1800 metre अगर ये 8 मिनट में गए हैं ना, हम्म एक मिनट यार, थोड़ा सा सवाल शानदार आ गया है ये, है ना। और कितने बचे हैं, बस एक ही है। चलो इसको ढंग से समझ लेता हूँ एक बार, फिर बताता हूँ। देखो, एक चोर एक वस्तु चुरा रहा है, चोर भागा वस्तु चुरा के साढ़े तेरह की स्पीड से, है ना, साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट बाद पुलिस अपराध स्थल पे पहुंचा, तो चोर साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट में 1.8 किलोमीटर तक भाग चुका था, है ना, 1800 मीटर या 1.8 किलोमीटर भाग चुका था। मतलब पुलिस यहीं है और वो 1800 1.8 किलोमीटर आगे है। अब तुरंत उसका पीछा करता है पुलिस द्वारा चोर का 28 मिनट के बाद भी पीछा करने पे दोनों के बीच की दूरी 540 मीटर है, यानी कि अभी भी उनके बीच की दूरी 540 मीटर है। ठीक है।
अट्ठाईस मिनट बाद अट्ठाईस मिनट में तय की गई दूरी चोर के द्वारा कितनी है पता कर लूँ क्या मैं? चोर अट्ठाईस मिनट में कितना गया, चलो मैं पता कर लेता हूँ। तो चोर अट्ठाईस मिनट में, है ना, चोर अट्ठाईस मिनट में कितनी दूर गया? क्योंकि देखो पुलिस की चाल तो हमें दे नहीं रखी है, हमें ये जरूर दे रखा है कि पुलिस वाले ने उसको अट्ठाईस मिनट तक पीछा करा और फिर भी उन दोनों के बीच की दूरी इतनी रह गई, यानी कि पकड़ नहीं पाया पुलिस वाला अट्ठाईस मिनट में भी। तो मैंने ये कह लिया कि अट्ठाईस मिनट में पता करो कि चोर भागा कितना है। तो अट्ठाईस मिनट में चोर कितना भागता है, तो चोर अट्ठाईस मिनट में कितनी दूरी ट्रेवल करेगा, तो देखो साढ़े तेरह की स्पीड से चोर भाग रहा है ना, साढ़े तेरह की स्पीड से, तो thirteen point five kilometre per hour जाता है वो, और अट्ठाईस मिनट तक भागा है। अट्ठाईस मिनट है, डिवाइड बाय सिक्सटी कर लो, ठीक है। आप एक बात बता दो कितने किलोमीटर या मीटर गया है वो। <coughs> देखो ये पॉइंट हटेगा तो जीरो लगेगा। पंद्रह नमे एक सौ पैंतीस, पंद्रह चौके साठ, चालीस बार कटेगा। चार सत्ते अट्ठाईस, चार धाम चालीस, सात नमे तिरसठ बटे दस, यानी कि सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर चला जाएगा वो, है ना। सात नमे तिरसठ बटे दस, ठीक है, सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर। काम करते हैं, इसको सबसे लास्ट में देखेंगे, है ना। अच्छा सवाल है पर अभी थोड़ा वक्त लग जाएगा और मैं चाहता हूँ ये जल्दी जल्दी टाइट चीज़ें करवा दूँ। इसको सबसे आखिरी में देखते हैं, है ना। डोंट वरी, बता के जाऊंगा, है ना। ये सवाल अपन करेंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। चलो मीटिंग कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं सबसे पहले, है ना, क्योंकि कभी कभार ना कुछ सवाल में वक्त देना पड़ता है और वक्त ही तो नहीं है ससुरा, ठीक है। <clears throat> यहाँ देखो दो शहर है पी और क्यू, उनके बीच में दो सौ पचहत्तर किलोमीटर दूरी है। तो मान लेता हूँ एक शहर पी है, एक शहर क्यू है, ठीक है। इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 275 किलोमीटर। तो 275 किलोमीटर दूर एक दूसरे से शहर है दोनों, ठीक है। एक मोटरसाइकिल सवार 25 की गति से सुबह 10 बजे पी से क्यू की ओर जा रहा है। तो देखो सुबह 10 बजे एक बंदा चला यहाँ से, 10 बजे चला है, है ना। किस गति से चला है, 25 की स्पीड से। तो ये 25 की स्पीड से चल रहा है इधर 10 बजे। एक अन्य है व्यक्ति जो क्यू से पी की ओर जा रहा है और वो भी 20 की स्पीड से जा रहा है। ये 20 की स्पीड से जा रहा है इधर, 12 बजे चला है ये, 12 बजे। तो किस समय एक दूसरे को पार करेंगे, है ना, बताओ। देखो ये 10 बजे चला है, वो 12 बजे चला है। अगर मैं इसको 2 घंटे तक चला दूं, कि मैंने कहा बेटा 2 घंटे चल ले, तो 2 घंटे में कितना चल देगा ये? 1 घंटे में 25 किलोमीटर, 2 घंटे में 50 किलोमीटर। तो 50 किलोमीटर चल देगा ये 2 घंटे में। मतलब 275 में से 50 गया तो कितना बचेगा, 5 में से 0 गया तो 5, 27 में से 5 गया तो 22, यानी कि 225 किलोमीटर इन दोनों के बीच की दूरी अभी भी चलना बाकी है।
ठीक है। दोनों की स्पीड कितनी है, अब ये यहाँ आ चुका है, 12 बज गई है। अब ये 25 की स्पीड से ऐसे चलेगा, ये 20 की स्पीड से आएगा, तो विपरीत दिशा में आ रहे हैं दोनों, तो विपरीत दिशा में चालें जुड़ती है। तो देखो 225 किलोमीटर दोनों को अब चलना बाकी है, और बज कितनी गई है, ये 2 घंटे चल चुका है, 10 बजे चलता है, 2 घंटे चल गए तो 12 बज गई है। अब 12 बजे चले हैं, ये याद रखना। तो ये 20 प्लस 25 45 की स्पीड से चलेंगे, यानी कि 45 पंजे 225, तो 5 घंटे में मिल जाएंगे 12 बजे के बाद। तो 12 बजे के बाद 5 घंटे लगे तो 12 से 1 2 3 4 5, 5 ही बजे, यानी कि 5 बजे मिल जाएंगे, ठीक है। ये बताओ, अनिल और तीरथ दो बिंदु हैं ए और बी, जो एक दूसरे से 192 किलोमीटर की दूरी पे है। एक बिंदु ए है, एक बिंदु बी है, है ना। एक बिंदु ए है, एक बिंदु बी है, 192 किलोमीटर दूर है एक दूसरे से, तो 192 किलोमीटर दूर है, है ना, एक दूसरे से। ये बोल रहा है कि बीच में गाड़ी चलाते हैं, ठीक है। ए और बी 192 की दूरी है, इनके बीच में गाड़ी चला रहे हैं। अनिल 8:20 पे चलता है, तो ये 8:20 पे चलेगा, ठीक है, और 64 की स्पीड से चलता है, तो 64 की स्पीड से चलता है। 64 की स्पीड से गाड़ी चलाई, बिंदु बी पे पहुंचा, है ना, और उसी चाल से वापस ए पे आ गया, मतलब ये 64 की स्पीड से गया वापस आ गया, है ना। फिर 9:50 पे तीरथ बिंदु ए से यात्रा शुरू करता है, तो 9:50 पे एक और बंदा है जो यहाँ से चलता है, है ना, और वो 96 की स्पीड से चलता है, और ये जाके बी पे पहुंचा, तुरंत वापस ए पे आ गया, ठीक है, ये भी आ गया। तो ये अनिल है, ये तीरथ है, तो ये ए चला है, ये टी, टी यानी कि तीरथ चला है। दो लोग हैं अनिल और तीरथ, है ना, एक यहाँ से चल रहा है, एक यहाँ से, दोनों ए से ही चल रहे हैं। ए से एक बंदा गया और वापस आ गया, फिर बी से, फिर ए से एक और बंदा गया 9:50 पर वापस आ गया। तो एक बात बताओ, ये जो 8:20 वाला है ना, ये 64 की स्पीड से एक सौ बानवे किलोमीटर जाना चाहता है। तो मुझे बताओ, जो पहला बंदा है 8:20 पे चला है, जो अनिल है, वो 64 की स्पीड से एक सौ बानवे किलोमीटर जाने में कितने घंटे लगाएगा? 3 घंटे। यानी कि अगर ये 64 की स्पीड से 3 घंटे में पहुंच गया, तो 8:20 वाला बंदा 3 घंटे में, 3 घंटे में, भाई सीधी बात है, 64 की स्पीड से 3 घंटे चलेगा तो 192 किलोमीटर चल देगा। तो ये यहाँ पहुँच गया, तो 3 घंटे में पहुँच गया, तो 8:20 से 3 घंटे, 8 से 3 11:20 पे, यानी कि यहाँ पे ग्यारह बज के बीस मिनट पे पहुँच गया। कौन पहुँच गया? अनिल, है ना, अनिल पहुँच गया है वहाँ पे, ध्यान देना, अनिल पहुँच गया है वहाँ पे 11:20 पे। अब मुझे एक बात बताओ, जब वो 11:20 पे वहाँ पहुँच गया तो ये 11:20 पे कहाँ पहुँचा होगा? 9:50 से 11:20 तक इसको कितना वक्त लगा होगा, ध्यान देना। तो इसको 9:50 से 11:20 कितना होता है? 10 मिनट, ये तो 10 बज गई, 10 मिनट ये मतलब 10 बज गई, 10 से 11:20 यानी कि 1 घंटा 20 मिनट और 10 ये 1 घंटा 30 मिनट, 60 और 30 90 मिनट, यानी कि ये बंदा 90 मिनट तक चला होगा, है ना, ये बंदा 90 मिनट तक चला होगा। तो बताओ ये 90 मिनट में कहाँ चल देगा? 96 की स्पीड से 90 मिनट का मतलब होता है 1.5 घंटा, है ना, तो ये 96 की स्पीड से 1.5 घंटे चला, 90 मिनट मतलब होता है 90/60।
है ना। नब्बे मिनट है घंटे में बदलने के लिए साठ का भाग दोगे, कितना आ गया, जीरो जीरो कटेगा, छः से कटेगा सोलह बार, सोलह नौ में एक सौ आठ, नहीं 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 सोलह नौ में एक सौ चवालीस, वन फोर्टी फोर, यानी कि वन फोर फोर किलोमीटर चल चुका है, है ना। वन फोर फोर मान लो यहाँ से यहाँ तक, तो ये यहाँ से यहाँ तक वन फोर फोर किलोमीटर आ चुका है, ठीक है। अभी उसको और कितना बाकी है चलना, तो चलना कितना बाकी है वही देखो, टोटल दूरी है 192, 192 में से वन वन फोर फोर चल लिया, तो 192 में से 144 चल लिया, तो बचा कितना, 12 माइनस चार आठ, पंद्रह हो गए तो चार, फोर्टी एट किलोमीटर। यानी कि इन दोनों को अभी ये चलना, इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 48 किलोमीटर की है। मतलब मैं कह सकता हूँ कि अभी ग्यारह बज के बीस मिनट हुए हैं, ये ग्यारह बज के बीस मिनट हुए हैं, तो जो अनिल था वो तो वहाँ पहुँच गया और जो तीरथ है वो घूमते घूमते ग्यारह बीस पे यहाँ आ गया। अब तीरथ तो आगे जाएगा लेकिन अनिल वापस आएगा, तो देखो अनिल जब वापस आएगा तो तीरथ ऐसे जाएगा, आमने सामने हो जाएंगे दोनों, तो उन दोनों को चलना कितना है 48, तो ये मात्र दोनों को चलना है 48, और दोनों चल रहे हैं किस स्पीड से, तो एक चल रहा है चौंसठ से, एक छियानवे से। क्योंकि रिलेटिव स्पीड में दोनों की चालें जुड़ेगी तो छः चार दस की शून्य, एक बचेगा छः नौ पंद्रह और एक सोलह, एक सौ साठ की स्पीड से चलेंगे ये, मतलब इतने घंटे में मिल जाएंगे, इतने घंटे में। अच्छा, इस घंटे को मिनट में बदलने के लिए आप चाहें तो साठ का मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो मैंने कहा देखो जीरो से जीरो कटेगा, सोलह तिया अड़तालीस, छः तिया अठारह, यानी कि ये अठारह मिनट में मिल जाएंगे, अठारह मिनट में मिल जाएंगे। तो चले हैं ग्यारह बीस पे, अट्ठारह मिनट में मिल गए, तो बीस दस तीस आठ अड़तीस, ग्यारह अड़तीस पे मिल जाएंगे ये, तो ग्यारह अड़तीस आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। ये सवाल खिचड़ी पका देगा, है ना, थोड़ा ढंग से समझना इसको। चलो एक स्टॉपेज वाला कॉन्सेप्ट है, इसको भी समझना। देखो एक आदमी चौदह की स्पीड से चलता है और हर एक किलोमीटर के बाद, हर एक किलोमीटर के बाद वो सात मिनट आराम करेगा। हर एक किलोमीटर जाने के बाद अगर वो सात किलोमीटर आराम कर रहा है तो देखो इसमें ना आखिरी बार समझना, अगर कोई बंदा चौदह की स्पीड से जा रहा है और हर एक किलोमीटर के बाद सात मिनट आराम करेगा तो बताओ सात किलोमीटर जाने में कितना वक्त लगेगा। ये दूरी है हमारी सात किलोमीटर की, सेवन किलोमीटर की डिस्टेंस है, ठीक है। चौदह की स्पीड से आदमी जाना चाह रहा है तो देखो अगर चौदह की स्पीड से जाएगा सात किलोमीटर, तो सात किलोमीटर जा रहा है चौदह की स्पीड से, तो आधा घंटा लगेगा उसको, यानी कि तीस मिनट में पहुंच जाना चाहिए वो। लेकिन एक कंडीशन जोड़ दी है इसमें, ये समय लगेगा कितना, तो समय तीस मिनट लगना चाहिए, मतलब आधा घंटा यानी कि तीस मिनट लगने वाले थे, है ना। लेकिन हुआ क्या है कि हर एक किलोमीटर के बाद वो सात मिनट आराम करता है, मतलब देखना हर एक किलोमीटर के बाद वो सात मिनट आराम करेगा। तो आप मुझे बताओ ये सात किलोमीटर का सफ़र है, है ना, सात किलोमीटर का सफ़र है। तो देखो यहाँ पे, यहाँ से चला वो, है ना, यहाँ से चला तो ये पहली बार आराम किया सात मिनट के बाद, सात हर एक किलोमीटर के बाद, तो ये एक किलोमीटर चला फिर सात मिनट आराम, फिर एक किलोमीटर चला फिर सात मिनट आराम।
है ना। फिर एक किलोमीटर चला, सात मिनट आराम, फिर एक किलोमीटर चला, सात मिनट आराम, फिर एक किलोमीटर चला, सात मिनट आराम, फिर एक किलोमीटर चला, सात मिनट आराम। तो कितने किलोमीटर आ गया? एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, ये सात यानी कि एक किलोमीटर चलेगा, फिर सात किलो सात मिनट आराम, है ना। एक बात बताओ, तो मुझे एक बात बताओ, सात किलोमीटर में कितने आराम हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात। भाई जितने किलोमीटर हैं और हर एक किलोमीटर में एक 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 आराम हो रहा है, तो ये टोटल सात आराम करेगा। कितने बार आराम करेगा? सात बार आराम करेगा। सात बार क्या कर रहा है? आराम करेगा। अरे मुझे एक बात बताओ यार, ये यहाँ से चला था, ये पॉइंट है कोई पी पॉइंट है, यहाँ से चला तो एक किलोमीटर चला और ये एक किलोमीटर चलने के बाद सात मिनट सो गया, फिर एक किलोमीटर चला सात मिनट सो गया, फिर एक किलोमीटर चला सात मिनट सो गया, फिर एक किलोमीटर पे सात सात मिनट सो गया, फिर एक किलोमीटर चला सात मिनट सो गया, फिर एक किलोमीटर सात मिनट, फिर एक किलोमीटर सात मिनट। तो ऐसे मुझे बताओ ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये टोटल सात किलोमीटर गया। तो सात किलोमीटर में कितनी बार सोया वो? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार सो गया। लेकिन ध्यान देना ऐसी कंडीशंस में हमेशा लास्ट बार वाला काउंट नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि देखो ये पहली बार सोया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, ये इसलिए काउंट नहीं होता क्योंकि अब तो ये पहुंच गया है। तो जब पहुंच गया है तो उसकी मर्जी, वो पांच मिनट सोए, दस मिनट सोए, आधा घंटा सोए, पांच घंटे सोए, पचास साल सोए, तो ये आखिरी बार वाला हमेशा कंसिडर नहीं होता है, इसलिए सात बार आराम नहीं करेगा, एक बार हमेशा कम बार आराम करेगा, यानी कि छह बार आराम करेगा। तो आराम कितनी बार किया? आराम, आराम हराम है, है ना, आराम हराम है। तो मुझे बताओ छह बार आराम किया और हर बार आराम आराम में उसने सात मिनट बर्बाद किए, तो बयालीस मिनट बर्बाद यहाँ कर दिए, फोर्टी टू मिनट्स। तो मुझे बताओ कुल कितना समय लगा? कुल समय, कुल समय कितना लगा उसको वहाँ तक पहुँचने में बताओ। तो आप बोलोगे तीस मिनट ये बयालीस मिनट ये चार तीन सात दो, बहत्तर मिनट लग गए। बहत्तर मिनट यानी कि एक घंटे बारह मिनट। ये रहा ऑप्शन नंबर पहला, ये आपका आंसर होगा, है ना। एक घंटा और एक घंटे का पांचवा हिस्सा, एक घंटे का मतलब क्या होता है? साठ मिनट, तो पाँच से साठ कटेगा बारह बार, तो एक घंटे बारह मिनट, ये आंसर आ गया, ठीक है ना। एक घंटे बारह मिनट बहत्तर मिनट को बोलते हैं, ठीक है। ये बताओ, हमें एवरेज स्पीड पूछी है और ये बोल रहा है एक छात्र साइकिल से अपने स्कूल जाता है, घर से स्कूल की दूरी पाँच किलोमीटर है और इस दूरी को एक घंटे में तय करता है वो, है ना, लेकिन सम, जाते समय दो बार पाँच पाँच मिनट के लिए सो जाता है। तो एवरेज स्पीड बतानी है। भाई एवरेज स्पीड क्या होती है बताओ? कुल दूरी बटे कुल समय। तो कुल दूरी, दूरी जाना कितना है भाई? देखो एक बात बताओ, अगर पाँच किलोमीटर जाना है तो उसकी स्पीड आ गई, एक घंटे में अगर पहुंचना है तो उसकी स्पीड पाँच किलोमीटर प्रति घंटे होनी चाहिए थी, पर दिक्कत क्या है कि वो आराम कर करके जा रहा है। भाई पाँच पाँच मिनट के दो आराम कर लिए उसने, तो अगर पाँच पाँच मिनट के दो आराम हमें डायरेक्ट दे रखा, हमें निकालने की जरूरत नहीं पड़ी कितनी बार आराम किया है। तो पाँच पाँच मिनट अगर दो बार सोया यानी कि दस मिनट आराम करने में बर्बाद कर दिए, तो इसका मतलब है कि उसे पाँच किलोमीटर जाने में कितना, पाँच और पाँच मिनट दस मिनट, दस मिनट आराम कर लिया उसने, तो आराम किया है दस मिनट, रेस्ट कितने मिनट किया, टेन मिनट्स, दस मिनट आराम किया। तो एक घंटे में से दस मिनट आराम कर दिया तो पचासी मिनट चला वो। अब ये पचास मिनट है, इसको घंटे में बदलने के लिए साठ का भाग दोगे तो ये साठ कहाँ चला जाएगा, पलट के यहाँ पे आ जाएगा साठ, है ना। ये जीरो जीरो कटेगा और ये पाँच से पाँच कटेगा, यानी कि वो आपकी जो एवरेज स्पीड आ गई वो आ गई सिक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। चलिए तो ये आप फॉलो कर लो, मैं एक सवाल और है वो करवाता हूँ, ठीक है। बाकी मुझे परफेक्शन अकेडमी 2016 पे फॉलो कर लेना, ठीक है। एक deepak patidar 2016 है, ये इंस्टाग्राम अकाउंट है हमारा, अगर आप यूज़ करते हैं इंस्टाग्राम तो हमें यहाँ पे फॉलो कर लेना, ठीक है। ये अकेडमी का टेलीग्राम चैनल है, क्या बोलते हैं इसको, इंस्टाग्राम है, है ना। और ये मेरा है deepak patidar 2016, ठीक है। चलिए अभी एक सवाल जो बचा है जिसने माथा खा गया है हमारा, वो हम देख लेते हैं, ठीक है। चलो आराम से करते हैं, रद्दी ही सवाल निकलेगा, देखना। एक चोर एक वस्तु चुराता है, साढ़े तेरह की गति से भाग जाता है, ठीक है। चोर साढ़े तेरह की गति से भागा है और आठ मिनट बाद पुलिस अपराध स्थल पे पहुंचा है, ठीक है। पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने में 28 मिनट बाद भी दोनों के बीच की दूरी इतनी है, तो पुलिस ने उसका पीछा 28 मिनट तक किया है। 28 मिनट में दोनों द्वारा चली गई दूरी अपन निकाल सकते हैं, ठीक है। देखो चोर कितना गया है साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट में, तो देखो साढ़े तेरह की स्पीड से, है ना, आठ मिनट चला है वो, तो कितना आया था 1800 मीटर, है ना, 1.8 किलोमीटर या 1800 मीटर, है ना। ये डिस्टेंस ट्रेवल करी है जो चोर ने, वो हमें दे रखी है, यानी कि चोर इतना आगे है अभी हमारे से, ठीक है। चलो तो मान लेता हूं मैं ये पुलिस वाला है, ये चोर है, है ना। और अभी इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 1800 मीटर की है। ये बोल रहा है कि पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने के 28 मिनट के बाद भी दोनों के बीच की दूरी 540 मीटर है, यानी कि 28 मिनट तक भागते रहे भागते रहे भागते रहे। तो मैंने कहा चोर ने 28 मिनट में कितनी दूरी तय कर ली। देखो चोर 28 मिनट तक भागा, तो साढ़े तेरह की स्पीड से अगर वो 28 मिनट भागा है तो इंटू सिक्सटी डिवाइड बाई सिक्सटी, चोर 28 मिनट में कितना आ गया, तो देखो पंद्रह नमे एक सौ पैंतीस, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह नमे एक सौ पैंतीस, पंद्रह चौके साठ, चार सत्ते अट्ठाईस, सात नमे तिरसठ, यानी कि सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर चला गया है वो, ठीक है। सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर चोर चला गया है ना अट्ठाईस मिनट में, है ना। तो अट्ठाईस मिनट में ये सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर और चला गया है, है ना, सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर और चला गया है, सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर चल चुके हैं वो, ठीक है। तो सिक्स पॉइंट थ्री किलोमीटर चल चुका है और उसमें से पाँच सौ चालीस घटाना है ना, क्योंकि पाँच बाद भी इतनी दूरी उनके बीच की है, मतलब चोर 6.3 किलोमीटर चल चुका है, है ना, और पुलिस वाला अभी भी इतनी दूर है। अपराध स्थल से पुलिस चोर को कितनी देर में पकड़ेगा? मैं कुछ मिस कर रहा हूँ यार, एक मिनट। साढ़े तेरह की स्पीड से, फोकस फोकस फोकस। चोर एक वस्तु चुरा रहा है, साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट में पुलिस अपराध स्थल पे पहुंचता है। आठ मिनट बाद एक पुलिस वाला पुलिसकर्मी अपराध स्थल पे पहुंचा, आठ मिनट बाद पहुंचा है ना, मतलब आठ मिनट में उसने 1800 मीटर दूरी तय कर ली, ठीक है। तुरंत चोर का पीछा करना शुरू करता है पुलिस वाला। पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने के 28 मिनट बाद, पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने के 28 मिनट बाद भी दोनों के बीच की दूरी 540 मीटर की है, यानी कि दोनों के बीच की दूरी अभी भी 540 मीटर है, या पीछा करने के बाद भी 540 मीटर है इन दोनों के बीच की दूरी, है ना, ठीक है। मतलब चोर पुलिस के बीच का गैप 540 तो अभी भी 28 मिनट के बाद भी, और फिलहाल में है 1800 मीटर का, और अगर 28 मिनट चल रहे हैं तो भी इतना गैप रहेगा ही रहेगा, है ना। तो आप मुझे बताओ ना, अगर 28 मिनट बाद भी दोनों के बीच की दूरी इतनी रहती है, एक काम हो सकता है, आ, पुलिस की स्पीड तो हमें देनी रखी है, वो हमें निकालनी है, है ना। एक मिनट, कुछ अगर 28 मिनट के बाद दोनों के द्वारा चले गई दूरी, इक्वेशन बना के करें तो बिना इक्वेशंस के होना चाहिए यार। ये साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट भागा है वो एक चोर पुलिस का पीछा करते हुए, तुरंत चोर का पीछा शुरू कर देता है। पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने में 28 मिनट बाद भी दोनों के बीच की दूरी 540 मीटर की दूरी रहती है। 28 मिनट बाद भी पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने के, पुलिस वाले ने चोर का पीछा करने के 28 मिनट बाद, यानी कि 28 मिनट तक भी पुलिस वाले ने उसका पीछा किया तो भी उनके बीच की दूरी 540 है अभी भी, है ना। अच्छा, पुलिस 28 मिनट तक भाग रहा है ना, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ कि ये कहानी कुछ ऐसी है कि जैसे आ, पुलिस वाले ने चोर का पीछा किया 28 मिनट तक, तो चोर भी 28 मिनट तक भागा, सीधी बात है। चोर साढ़े तेरह की स्पीड से 28 मिनट तक भागा।
कितना आया था? 6.3 किलोमीटर, है ना। यानी कि मैं कह सकता हूँ, देखना कि 6.3 किलोमीटर ये चोर भागा है, 6.3 किलोमीटर, है ना, ठीक है। इसको मैं तिरसठ सौ भी लिख सकता हूँ, 6300 मीटर, है ना। तो सीधी बात है कि तिरसठ सौ मीटर पुलिस वाला भागा है, तो चोर यहाँ पे आ चुका है अब थीफ, और पुलिस वाला यहाँ पे आ चुका है। भाई पुलिस वाला यहाँ त-, यहाँ तक भागा है, है ना, और जो चोर है वो यहाँ से यहाँ तक भाग गया है, लेकिन अभी भी उनके बीच की दूरी 540 मीटर है, ठीक है ना। हाँ, तो एक बात बताओ, ये टोटल दूरी कितनी बन रही है? तिरसठ सौ और पाँच, तिरसठ पाँच, अड़सठ सौ चालीस आ रहा है ये, और ये अट्ठारह सौ आ रही है, है ना। ये चालीस आ गई, आठ आठ सोलह की छः, छः सात और एक आठ, आठ हज़ार छः सौ अस्सी। नहीं, इसका यूज़ अपन नहीं करेंगे। एक मिनट यार, पुलिस द्वारा चोर का पीछा करने के अट्ठाईस मिनट बाद भी, अट्ठाईस मिनट बाद भी, अट्ठाईस मिनट बाद भी पुलिस का चोर का पीछा करने के बाद अट्ठाईस मिनट बाद, अच्छा तिरसठ सौ थोड़ी ना यार, ये अट्ठारह सौ मीटर गैप कम हो जाएगा ना तिरसठ सौ में से, ऐसा होना चाहिए। ये तिरसठ सौ माइनस अट्ठारह सौ है ना, ये डबल जीरो तेरह माइनस आठ पाँच बचेगा, दो गया चार बचेगा, पैंतालीस सौ। नहीं यार एक मिनट में चेक कर लेता हूँ यार, मैं कहीं ना कहीं तो मिस कर रहा हूँ मैं, ठीक है, मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिएगा, प्लीज़ गिव मी ज़रा सा वक्त, ठीक है, प्लीज़ गिव मी ज़रा सा वक्त, अभी मैं चेक कर लेता हूँ इसमें क्या एरर कर रहा हूँ मैं। हम्म ठीक है, एक चोर वस्तु चुरा रहा है, साढ़े तेरह की स्पीड से भाग रहा है, आठ मिनट के बाद भी, ठीक है, आठ मिनट के बाद भी 540 मीटर 28 मिनट के बाद भी इनके बीच की दूरी है ये, ठीक है, 540 मीटर तो रहेगी ही रहेगी।
अगर बारह अठारह सौ है, अठारह सौ में से पाँच सौ चालीस गया, बारह अठारह पाँच तेरह, तेरह में से भी साठ गया, बारह सौ चालीस गया, तो बारह सौ साठ आएगा। बारह सौ साठ अट्ठाईस मिनट। इसमें यार कुछ है ना लैंग्वेज संबंधी इशू लग रहा है मेरे को, मुझे कुछ तो गड़बड़ लग रही है, एक बार फिर से देख लेता हूँ मैं। एक चोर एक वस्तु चुरा रहा है, साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट भागा है, आठ मिनट यानी कि आठ बाई साठ आ गया, मतलब ये आ गया अट्ठारह सौ मीटर। हम्म अठारह सौ मीटर है। अगर मैं यहाँ पे मान लेता हूँ पुलिस वाला है और ये थिफ है, चोर है, है ना। आठ मिनट के बाद उनके बीच की दूरी अट्ठारह सौ मीटर है, तो देखो ये अट्ठारह सौ मीटर आ गई इनके बीच की दूरी, है ना। अगर ये चोर अट्ठाईस मिनट भागा है ना, पुलिस वाले ने अट्ठाईस मिनट तक इसका पीछा किया, अट्ठाईस मिनट तक, अट्ठाईस मिनट तक पीछा किया इसका, है ना, ट्वेंटी एट मिनट तक, तो भी इनके बीच की दूरी पाँच सौ चालीस तो रहेगी ही रहेगी, फाइव फोर्टी रहेगी ही रहेगी। यानी कि थीफ यहाँ आ जाएगा, पुलिस अगर यहाँ है तो, है ना। अरे क्या कर रहा हूँ यार, गड़बड़ कर रहा हूँ ना कब से, सवाल रद्दी है। देखो ये सवाल ऐसा है, भगवान कसम भेजा खा गया, जरा सा सवाल था, लप्पू सा सचिन है। देखो ये सवाल कुछ ऐसा है, आपको ये बोल रहा है, देखो यहाँ पर आपका पुलिस वाला है ना, यहाँ पे पुलिस वाला है, यहाँ पे चोर है, है ना। और देखो भाई मुझे मालूम है कि चोर जो है पुलिस वाले को पता नहीं चला तब तक आठ मिनट तक चोर भागता रहा। आठ मिनट में चोर ने कितना, साढ़े तेरह की स्पीड से आठ मिनट में अट्ठारह सौ मीटर दूरी ट्रेवल कर ली। तो ये अठारह सौ मीटर मान लो यहाँ पे चोर आगे आ गया है ना, अठारह सौ मीटर।
ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया आपका थीफ, तो ये चोर यहाँ पे आ चुका है अब आपका, है ना। अब एक बात बताओ, अगर ये दोनों 2800 मीटर तक भागते रहेंगे ना, भागते रहेंगे भागते रहेंगे। अब देखो ऑलरेडी चोर यहाँ पे है, पुलिस वाला यहाँ पे है, चोर की स्पीड है साढ़े तेरह, थर्टीन पॉइंट फाइव, पुलिस की स्पीड हमें नहीं दे रखी है, मैं पी मान लेता हूँ, पी की स्पीड पी है मान लो, है ना, पी की स्पीड से भाग रहा है ये। तो ये दोनों भाग रहे हैं। अभी भी इन दोनों पुलिस वाले ने देखा कि यार चोर तो मुझसे 1800 मीटर आगे है, मैंने कहा पीछा करता हूँ इसका, तो चोर यहाँ से भागेगा, पुलिस इसका पीछा करेगी, और 28 मिनट तक भागेंगे ना ये, मतलब पुलिस भी 28 मिनट भागी तो चोर भी 28 मिनट भागा, तो ये 1800 मीटर का गैप था ना इन दोनों के बीच का, फिर भी ये 540 का बचा। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से यहाँ तक अभी भी 540 मीटर की गैप बची है इनके बीच में। कितनी देर के बाद? 28 मिनट भागने के बाद। तो 1800 में से 540 का गैप अभी भी बचा है, मतलब 1800 में से 500 गया तो कितना आएगा 1300, 1300 में से भी 40 गया 1260, यानी कि ये खाली 1260 ही मीटर भाग पाए 28 मिनट में, है ना, इतने मीटर भाग पाए। तो 28 मिनट में चली गई दूरी निकाल लेता हूँ दोनों के द्वारा। 28 मिनट में चली गई दूरी 1260 मीटर है, 1260 मीटर जा रहे हैं ये 28 मिनट में, है ना, मिनट है, इसको सेकंड में बदलने के लिए इंटू साठ कर दिया, तो 28 मिनट है इंटू साठ यानी कि सेकंड आ गया, तो मीटर पर सेकंड आ गया। इसको मैंने किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच है, ये दोनों के द्वारा चली गई दूरी है, है ना, दूरी बटे समय, यानी कि दोनों के द्वारा रिलेटिव स्पीड, दोनों की रिलेटिव स्पीड है। मतलब पुलिस की स्पीड में से मैं अगर थीफ यानी कि साढ़े तेरह चोर की स्पीड घटा दूंगा ना, तो इन दोनों की रिलेटिव स्पीड आ जाएगी कि ये चाल बराबर ये दूरी बटा समय है। आप इसको सॉल्व करिए, जीरो से जीरो कटेगा, छः दूनी बारह, छः एकम छः, है ना, सात तिया इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस, दो दूना चार, दो नमे अठारह, नौ तिया सत्ताईस बटे दस, यानी कि two point seven, two point seven आ गई आपकी स्पीड। ये साढ़े तेरह उधर जाके जोड़ लो तो पुलिस की स्पीड कितनी आ जाएगी, तेरह पॉइंट पाँच में दो पॉइंट सात जोड़ो तो सात पाँच बारह की दो, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, सोलह पॉइंट दो किलोमीटर पर आवर। तो ये पुलिस की स्पीड आ गई sixteen point two kilometre per hour. ये पुलिस की स्पीड आ गई, पुलिस की स्पीड आ गई सिक्सटीन पॉइंट टू, सिक्सटीन पॉइंट टू यानी कि पहला ऑप्शन आंसर नहीं है, दूसरा ऑप्शन आंसर नहीं है, ये दो आंसर हो सकते हैं। अब आपसे क्या पूछा हुआ है, ध्यान से समझना। आपसे पूछा हुआ है कि पुलिस की चाल बताओ, पुलिस की चाल तो 16.2 आ गई, अपराध स्थल से कितनी दूरी पे पुलिस चोर को पकड़ेगा, तो पुलिस वाला चोर को कितनी दूरी पे पकड़ेगा मुझे ये पूछा है। पुलिस वाला इस चोर को कितनी दूरी पे पकड़ेगा, पुलिस वाला चोर को कितनी दूरी पे पकड़ेगा बताओ भैया। पुलिस ने इस चोर को पकड़ा कितनी दूरी पर है, बस ये पूछा है मुझसे, ठीक है। देखो पुलिस की स्पीड भी पता चल गई मेरे को 16.2, है ना, चोर की स्पीड भी पता है। मुझे एक बात बताओ, ये दोनों मिला के 28 मिनट तक भागे थे, है ना, ठीक है। एक काम करें अपन, इन दोनों के बीच की दूरी 540 मीटर है ना, ठीक है। एक काम करो, अब पुलिस और चोर दोनों मिला के 28 मिनट तक भागे थे, तो मैंने कहा पुलिस 28 मिनट में कितनी दूर जा रहा है मुझे ये पता करना है खाली, है ना। पुलिस ने 28 मिनट में कितनी दूरी ट्रेवल कर ली है, तो देखो पुलिस 28 मिनट में, भाई शुरू में चोर, देखो इस पुलिस वाले ने इस चोर का पीछा 28 मिनट तक किया था, फिर भी इन दोनों के बीच की दूरी 540 मीटर रह गई। तो 28 मिनट में चोर भाग कितना रहा है, आ, पुलिस भाग कितना रही है। पहले तो दोनों को भगा दिया था मैंने 28 मिनट तक, है ना, तो ये टोटल 1260 मीटर गए थे, ये मुझे पता है। तो पुलिस 28 मिनट में अकेला कितनी दूर चल सकता है, तो पुलिस 28 मिनट में कितना चलेगा, तो देखो पुलिस की स्पीड कितनी है 16.2, तो 16.2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर ये 28 मिनट चला तो डिवाइड बाई 60 कर लो, है ना, है ना, डिवाइड बाई 60 कर लो, तो देखो ये पॉइंट से जीरो लग जाएगा, ठीक है। कितनी बार कटेगा ये, नहीं कट रहा है ना, तो इसको 28 मिनट मत दौड़ाओ फिर, क्योंकि पॉइंट में आ जाएगा और लफड़े पड़ेंगे। आप एक काम करो, पुलिस को अगर मैं अपराध स्थल से कितनी दूरी पे पुलिस चोर को पकड़ेगा, अपराध स्थल से कितनी दूरी पे चोर पकड़ेगा पुलिस, पुलिस पकड़ेगी चोर को, है ना। तो पुलिस की स्पीड आ गई 16.2, अब वो कितनी दूरी पे उसको पकड़ेगा। एक काम करते हैं भाई, टोटल दूर कितना है भाई पुलिस वाला चोर से, शुरू में कितनी दूर था 1800 मीटर। अगर मैं पुलिस को 1800 मीटर चलाऊं तो देखो पुलिस वाला, समझना, अगर मैं बोलूँ पुलिस वाले को कि बेटा 1800 मीटर टोटल जाना है तुमको दोनों को, तो टोटल टाइम कितना लगता है उसको पकड़ने में। मुझे एक बात बताओ, शुरुआत में पुलिस वाले से चोर कितनी दूर था 1800 मीटर, 1800 मीटर जाने में पुलिस वाले को कितना टाइम लग रहा है, मतलब उसको पकड़ने में वक्त कितना लग रहा है। तो कुल समय निकाल रहा हूँ मैं, कुल समय कि पकड़ने में कुल समय कितना लगेगा मुझे ये बता दो, कुल समय कितना लगेगा। तो देखो कुल 1800 मीटर जाना था शुरू में उसको, है ना, तो पुलिस वाला अगर शुरू में चोर को पकड़ता तो रिलेटिव स्पीड कितनी होती, 16.2 में से 13.5 जाएगा, तो 16.2 में से 13.5 गया तो 12 में से 5 गया 7 बचा, 14 हो गया 2.7, यानी कि 2.7 की स्पीड से 1800 मीटर जाता है, तो 2.7 किलोमीटर है इंटू पाँच बाय अट्ठारह है, 18 ऊपर चला जाएगा।
है ना, इतनी दूर जाने में इतना चाल से थे, चले थे वो, ठीक है। तो ये किलोमीटर पर आवर में था, तो किलोमीटर ये आ गया और पर आवर ये आ गया, यानी कि ये इतने घंटे लगेंगे टोटल, ठीक है। चलो ये 2.7 बाद में कंफ्यूज होंगे बहुत सारे लोग, तो मैं ऐसे लिख देता हूँ कि ये आ गया 16.2 माइनस तेरह पॉइंट पाँच, तेरह पॉइंट पाँच, है ना, घटाया है इन दोनों चालों को, तो ये 2.7 आ गया है, ठीक है। इसको सॉल्व करो, देखो इसको सॉल्व करेंगे तो ये पॉइंट हटेगा तो ये जीरो लगेगा, नौ तिया सत्ताईस, नौ दूनी अठारह और तीन छंग अठारह और पाँच से कटेगा, पाँच से बारह सौ, बारह सौ दूनी चौबीस सौ, चौबीस सौ काई में आ गया ये। एक बार फिर से लिखता हूँ, पता नहीं क्या रोया हूँ मैं। देखो 1800 मीटर जाना है, 1800 मीटर है तो 1.8 किलोमीटर लिख लो। चलो 1.8 किलोमीटर जाने में उनकी रिलेटिव स्पीड है 2.7, इतने घंटे लगेंगे। पॉइंट से पॉइंट हटेगा, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि दो तिहाई घंटे में पकड़ लेगा उसको। दो तिहाई घंटे कितना मिनट होता है यार, तीन से साठ घटेगा, बीस, बीस दूनी चालीस, चालीस मिनट में वो पकड़ लेगा, है ना, चालीस मिनट में वो पकड़ लेगा उसको। तो मुझे एक बात बताओ, अगर चोर को पुलिस वाला चालीस मिनट में पकड़ लेगा तो पुलिस वाले की स्पीड कितनी थी, 16.2। तो देखो पुलिस द्वारा चली गई दूरी, यही तो बोल रहा है पुलिस चोर को पकड़ कितनी देर में पकड़ेगा, है ना, कितनी दूरी पे पकड़ेगा, तो दूरी निकालना है, तो दूरी दूरी पुलिस द्वारा चली गई है ना। तो देखो 16.2 की स्पीड से पुलिस जा रहा है, वो भी 40 मिनट तक जा रहा है, तो डिवाइड बाई 60 कर लो, जीरो जीरो काट दो। अब देखो ये 6 से काट दो, छः दूनी बारह, चार बचेगा, छः सत्ते बयालीस इंटू चार, सत्ताईस दूनी चौपन, चौपन दूनी एक सौ आठ, टेन पॉइंट एट किलोमीटर दूरी पे पुलिस वाला पकड़ लेगा। तो टेन पॉइंट एट किलोमीटर दूरी पे पुलिस वाला पकड़ लेगा। ऑप्शन नंबर डी मेरा आंसर आ जाएगा। बहुत दिमाग खराब किया भाई, ऐसे सवाल परीक्षा में अगर किसी को आ गए, लॉजिक नहीं समझ में आया भैया, जैसे अभी मैं थोड़ी देर के लिए कंफ्यूज हो गया, तो मार डालेंगे ये क्वेश्चंस। क्वेश्चंस कठिन नहीं है, कभी कभार ना लॉजिक ही समझ में नहीं आता है। लैंग्वेज बहुत अच्छे सवाल की है ये, मतलब ये SSC में सही मायने में मेंस में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, जिसमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़े, भेजा फ्राई कर दे। अच्छा सवाल है, काफ़ी वक्त लिया इसने, है ना।
आधे लोग तो पहले ही भाग गए होंगे, ठीक है। पर कभी कभार सवाल को वक्त देना पड़ता है, कुछ सवाल होते हैं उसी लायक, है ना। कभी कभार लॉजिक ही समझ में नहीं आता किन क्वेश्चंस का, ठीक है। रटा रटाया तो है नहीं कि बस कहीं से देखा आए और पढ़ा दिया, है ना। तो थोड़ा थोड़ा वक्त लगता है कभी कभी कुछ सवालों का लॉजिक क्रैक करने में, ठीक है। लगभग हमें हो गए हैं 2 घंटे, है ना। चलो शुभकामनाएं आपको। ये क्लास भी हमारी कंप्लीट हो गई है। Time speed and distance के जो भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस थे वो मैंने सारे करा दिए हैं आपको, ठीक है। यही कुछ ठीक ठाक क्वेश्चंस हैं जो आपको पढ़ने जैसे हैं, है ना। बाकी कल हम रेलगाड़ी में मिलेंगे। रेलगाड़ी में कुछ 20-22 क्वेश्चंस हैं, वो भी मैं पढ़ा दूंगा। फिर हम ना, नाव धारा और उसके बाद रेस पढ़ेंगे। Bye bye.